यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं सब्दानी दर्बार बहुती जगा हावा है ती स थाल हावा जि नामांकन में शामिल हूं आप में बतादन की प्रदेश मां दूसर चरण के चनावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिर साय शामिल हुई शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीथ है तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंग शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीएम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुख्य मंत्री विशुदेव साय पाउची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगा हावाए उती तिस्थल हावाए जी हां महुत्सक्या आयज़न करे जाते हैं आज मुखे मंत्री विश्ण देव साय तको सद्धाने दर्बार मा चलती महुच्छा मा पहुची आज लोगन ले मलकात करहीं महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई आप मलबतादन की प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी आज महासमुद मा नामांकन रेली मा मुखे मंत्री विश्ण देव साय शामिल हुई आज मुखे मंत्री विश्ण देव साय शामिल हुई और जाएंगे सीम विश्ण देव साय और रात साढ़े नौ बजए राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्ण देव साय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजए महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजए नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैधान उता रहा है तीन बजए मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजए रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजए लोटे थे और रात साड़े नो बजए रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64-वी वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है जसके चनावाबर नामांकन प्रक्रिया जाघ croisी जबाध जबाध बजे महां समुन रहना है और तीन बजे बिलाईगड जिले के पाउनी पोछेंगे सीम तो आज मुक्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोड जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहद्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैंजान उतरा है तीन बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीम, साड़े दर्बार में 64 वरसी महोचसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है, यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है, और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्र इसका पास्ण सब्सक्राइब आश्र जा करें आज जोगके मंतर विश्वदेव साहीज़ पहुची एप्यादस जगह महुंची जगहा हवाई तीट सथल हवाई जीहा आश्रण करें जाते आज मुख्य मंत्री विश्ण देर साय तको सद्दाने दर्बार मां चलती महूत से मह पहुंची यहाँ लोगन ने मलकात कर ही महासमुद में तको आज उमन नामांकन रेली मां शामिल हुई आज मुख्य मंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को बैदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं जवाब किसी स्टेट के बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है जवाब किसी स्टेट के बाद रात में साड़े नो बजे नो बजे आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नो बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंज़ान उतारा है 3 बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दरबार जाएंगे सीम सदाडी दरबार में 64 वी वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग-अलग जिला के उमन दौरा करत हुए सब्डानी राइपूर के समदानी दर्बार मा अयोजन करे जाते है आज मोकिय मंतरी विश्वदेव साह पहुची समदानी दर्बार बहुती महती जगा हावाय जी हां महुत्सव क्या जुन करे जाते हैं अज मुख्य मंत्री विश्ण देश साय तको सब्दाने दर्बार मां चलती महुत्सव मां पहुची और लोगन ने मलगात करी महा समुद्मा तको आज उमन नामांकन रेली मां शामिल हुई आप मलबताद बारा बजे महा समुद्मा जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे बाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सिम तो आज मुक्य मंत्री इन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सिम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के श्रदारी दरबार जाएंगे सिम त रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी बारा बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से केंडिडेट है तामरोधत साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैधान उतारा है तीन बजे मिलाई गर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे क आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं के सब्दाने दर्बार मा आयोजन करे जाते महोथ सब जारी है आज मुखे मंत्री विश्णदेव साय पहुची सब्दाने दर्बार मा चलती महोथ समा पहुची अव यहाँ लोगन ने मुलकात कर ही महासमून मा तको आज उमनना नामांकर रेडि मा शामिल हुई आप मालब बतादन की पुरदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रेली मा मुख्यमंत्री विश्ण दिर साय शामिल हूँ है बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्यमंत्री एन बारे दरपार में 64 वी वर्षी मोहत्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम बिश्टु देवसाय दो जिलों के दौरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दौरे पर थे और आज भी बारा बजे महासमुद जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुखे मंत्री विशुदेव साहय पोची सब्दान डर्बार बहूती महती जगह हावायए उस्त All Howわか questi अहां जुम्हां जोन करे जातों अज मुखे मंत्री विश्देव साहय तको सब्दानी दर्बार मां चलती महोत्सों मां पोची महती जगहा हओ थीậंेगे आप में लबतादन की प्रोडादेश मां दुसर चरन के चनाव बर नामांगकन प्रकृया जारी है जे मां महासमुद सीध हेलो के शामिल है आज महासमुद मां नामांगकन रैली मां मुक्यमंत्री विश्दीर साय शामिल हुए बाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णुदेव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम विश्णुदेव साय पाउनी में चुनावी जन सभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे राइपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शदारी दर्बार जाएंग बिलाइपूर के साढ़े दर्बार में 64 वी वर्सी मोहतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानी 12 बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साले 9 बजे भी कारिकरम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज जवाब किसी स्टेट के हे भी धाय, पीजवाब किसी स्टेट के हेड है प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं पर देश मां दूसर चरण के चलावाबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिवसाय शामिल होंगी तो आज मुख्यमंत्री एन श्रेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ण देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल ह चुदारी दरबार में 36 गण में आज सीम विश्ण देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूपकुमारी चौदरी यहा राइगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम विश्ण देवसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को सम्बोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दरबार जाएंगे सीम सा 69 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाल रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जिला के दवरा करी हैं आप मला बतादन कि महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली माउमन शामिल होते तो उन्हें दूसर डहार आपनला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोत्सों जारी है जिहां आज आज दू जिला के दूसर डहार जिए जारी है जिए महा समुद मा आज नामांकन रैली मा आज मुखे मंतरी विश्ण दिर्साय शामिल होते हैं आज मुखे मंतरी एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे रायपूर लोट जाएंगे सियम विश्ण देव साय और रात साढ़े नौ बजे रायपूर के श्रदारी दर्बार चौसटवी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे साओ केंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मैंदान उतरा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम विश्ण देव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाच बजे लोटे है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हैड होते हैं आज मुखे मंतरी विश्ण देव साय पहुचि सीधानी दर्बार बहुती महती मेहती जगा हावाय तृति महुत्सत्रा जाथ रध eer माँ कले जुरेत जैते आज महासमुद मा नामांकन रैली में मुख्यमंत्री विश्ण देवसाय शामिल होंगे आज महासमुद मा नामांकन रैली में शामिल होंगे रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरो धत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतारा है बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साले नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं बजे बाद देश मा दुसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिर्साय शामिल होगी बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्यमंत्री ए दारे दरपार में 64 वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौधरी को मैंदान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीएम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दरबार जाएंगे सीएम सदाडी दरबार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हवाएं आज महा समुद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उमें दूसर डहार आपनला यहू बतादन कि राज़णी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोटसफ जारी है जीहां आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय पहुची सब्दानी दर्बार मा चलती महोटसफ मा पहुची नामांकन खर्श बारे बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे तुद भाषबा प्रत्याशी गिंट कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतरा है 3 बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सियम सदाड़ी दर्बार में 64 वी वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हवाई आज महा समुद मा एक डहार घहार आमांकन मा उमन शामिल होते तो उमें दूसर डहार आपनले यहू बतादन कि राज़्दानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोत्सों जारी है आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय पहुची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगा हावाय उती तिस्थल हावाय जिहां महुचस के आये जुन करे जाते। आज मुखे मंत्री विश्ण देव साय तको सब्दाने दर्बार मा चलती महुच्छा मा पहुची यहां लोगन ले मुलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई आप मलबतादन की प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जा मादरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट में भी वो शामिल होंगे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जन सभा को संबोधित करेंगे शाम को पाच बजे राइपूर लोटेंगे कल भी पाच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे राइपूर के शदाडी दरबार जाएंगे सीम शामिल होना है यानी साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं समुद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उन्हें दूसर डहार आपनले यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोट सब जारी है जीहां आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय पहुची सब्दानी दर्बार मा चलती महोट सब्दानी दर्बार मा पहुची और लोगन ले मुलकात कर ही महा समुद मा तको आज उन्हें नामांकन रैली मा शामिल हो ही आज महा समुद मा नामांकन रैली मा मुखे मंत्री विश्ण देश के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारे बज़े नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी ब्रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बज़े बिलाईगर दिले के पाउनी पहुचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बज़े राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बज़े राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहद्सव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बज़े महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बज़े नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामर दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है तीन बज़े बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बज़े रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बज़े लोटे थे और रात साड़े नो बज़े रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सीम सदाड़ी दरबार में 64-वी वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बज़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बज़े भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दूजला के दौरा करी हैं आप मनला बतादन कि महा समुद मा एक डाहर जिहां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उमें दूसर डाहर आप मनला यहू बतादन कि राज़दानी राइपूल के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करी जाथे आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगा हावाय है उती तिस्थल हावाय है जी हाँ महुत सथ आये जुन करे जाते हैं देश भर ले रधालू है जुरिया थे आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साहे तको सब्दानी दर्ब मुख्यमंत्री विश्ण देवसायर शामिल होंगे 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 मुख्यमंत्री विश्ण देवसायर शाम देवसायर शामिल होंगे शुदारी दरपार में 64वी वर्षी मोहद्साव में भी वो शामिल होंगे इस बार बीबीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम विश्ण देवसायर पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीयम साडाडी दर्बार में च gaming चौशट्वी वरसी मोहोट्सों कार operations में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है मुख्यमंतरी विष्च्ण दिवसाय शामिल है वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन में सामिल होंगे भाषपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे रायपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साई और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज CM बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंज़ान उतारा है 3 बजे बिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे CM बिशुदेव साय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे CM सदाडी दर्बार में 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दोरा करत हुएं आज महा समुद में पहुची नामांकन रेली में उमन शामिल हो ही एक संगे रायपूर के सदाड़ानी दर्बार मा घलो के उमन पहुची वपरात्मा करी सदाड़ानी दर्बार मा महुत्सों के आयूजन करे जाते हैं आज दू जिला के दौरा करी हैं आप मला बतादन कि महा समुद मा एक डाहर जीहां ना मांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उहें दूसर जाहर आपनल यहू बतादन कि राज़दानी रायपूर के सब्धानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोगसव जारी है जीहां आज मुख प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे महा समुद मा नामांकन रैली मा मुख्य मंतरी विश्चिन दिरसाय शामिल होते हैं बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे सारे बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी ब्रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में चौसटवी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहाँ से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैधान उतारा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे राइपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सीयम साड़ी दरबार में 64 वी वरसी महोतसों कारेक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जब आप किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं जब आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैजदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते है बार मां आयोजन करे जाते महोग सब जारी है आज मुख्य मंत्री विश्ट्रदेव साय पहुची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगा हावाए उती तिस्थल हावाए महोट सब के आयोजन करे जाते अग्देश भर ले रदालू है जुरिया थे आज मुख्य मंत्री विश्ट्रदेव साय तको सब्दानी दर्बार मा चलती महोट समा पहुची आज लोगन ने मलकात करही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई आप मले बतादन की प्रदेश मा दुसरत चलन के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिए मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है आज महासमुद मा नामांकन रेली मा मुख्य मंत्री विश्ट्रदेव साय शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारे बज़े नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीम बज़े बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं तो शुदारी दरपार में 64-वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बज़े महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बज़े नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बज़े बिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बज़े रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बज़े लोटे थे और रात साड़े नौ बज़े रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बज़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं प्रदेश प्रदेश मा दूसर चरण के चनाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीट खलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्चु दिर्साय शामिल हूँ है जाने वाले हैं बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे जो भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसव में भी वो शामिल होंगे विजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मैधान उताराये तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम विश्टु देवसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे राइपूर लोटेंगे कल भी पा जबाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज मुखे मंत्रि विश्टु देव साय पहुची सब्दानी दरबार बहुती महती जगा हावाय जिए तैस्थल हावाय जियं महाँच सथ क्याए जन करे जातो मुख्यमंत्री विश्ण देव सायर शामिल होंगे 12 बजे महासमुद्ध जिले के लिए वो रवाना होंगे 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और 3 बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंज़ान उतारा है 3 बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदेव साय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हुएं आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उहें दूसर जहार आपनला यहू बतादन कि राजदानी राइपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोटसों जारी है आज मुखे मंत्री विश्ण देश साहे पहुची सब्दानी दर्बार महोटसों पहुची यहां लोगन ने मुलगात करहीं आज वाले हैं बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साए और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साए दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरदच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है 3 बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दरबार जाएंगे सियम साडाडी दरबार में 64 वी वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डाहर जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल हुए तो उहें दूसर जाहर आपनल यह हुँ बतादन कि राजणानी राइपूर के सद्दानी दर्बार मा आयुजन करे जाते महुद सफ जारी है जिहां आज मुक्य मंत्री विश्णोदेव साहे पहुची सब्दानी दर्बार बहुती जगा हावाय जिहां महुद सफीया जुन करे जाते महाँ बतादन कि प्रदेश मा दुसर चरण के चनाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जमा महासमुद सीथ घलो के शामिल है आज महासमुद मा नामांकन रैली में मुख्यमंत्री विश्ण देवसाय शामिल होंगे रात साड़े नौ बजए रायपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सियम तो शुदारी दर्बार में 64 विश्ण दर्बार में शामिल होंगे रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैजदान उतार आये तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदारी दर्बार जाए आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुखे मंध्री विशुदेव साय पाउची सब्दानी दर्बार बहूती महती जगा हावाय उती तिस्थल हावाय जी हां महुट्स के आया जुन करे जाथे तो अब देश भड़ ले रधालू हें जुरिया थे जे मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्यमंतरी विश्चु दिर साय शामिल होगी जे मा नामांकन रैली में शामिल होगी शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंतरी एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीविजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय पाहूची सब्दानी दर्बार बहूती महती जगा हावाए उती तिस्थल हावाए जी हां महूत सत्या आयजन करे जाते हैं शुभर ले धालू है जुरिया थे आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय तको सब्दाने दर्बार मा चलती महूत्य मा पहुची आज लोगन ले मलगात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई आप मले बतादन की प्रदेश मा दूसर चरण के चला बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिवा महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रेली मा मुख्य मंत्री विश्ण देव साय शामिल हुई बारा बजे महासमुद्ध जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मँख्य मंथरी विश्ण देश आय पहुँची सथाल हावए महुथ सथे आयुजन करे जाते अब देश बर लेष रदालों या जुरियाथ है यहाँ लोगन्नने मलकात कर ही महा समुद मा तक व कौ आज उमन्न नामांकार रेडी मा शामिल हुई आप में लबतादन की प्रदेश मां दूसर चरण के चनावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुन सीथ खलो के शामिल है और आज महासमुन मां नामांकन रैली मां मुख्य मंत्री विश्ण दिर साय शामिल होंगी बारा बजे महासमुन जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे जो भाजपा प्रत्याशी ब्रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री इन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के श्रदारी दरबार जाएंगे सीम त आएंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी बारा बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से केंडिडेट है तामरोधत साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं सिर आयपूर के सदानी दर्बार मां आयोजन करे जाते हैं महोथ सफ जारी है आज मुक्य मंत्री विश्देश साय पहुची सदानी दर्बार मां चलती है महोथ समा पहुची ओ। महा समुद्ध मा नामांकन रैली में मुख्यमंत्री विश्ण देवसाय शामिल होंगे बारहे नौ बजए राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सियम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहत्सा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीयम बिश्टु देवसाय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजए महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजए नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैंजदान उतार आ है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साणे नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हैड होते है आपनला यहीं बतादन कि राज़दानी रायपूर के सब्धानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोट सत जारी है आज मुख्य मंद्री विश्ण देश साहे पहुची सब्धानी दर्बार मा बहुती महती जगह हावाय उती तिस्थल हावाय जी हाँ महुत्सा के आए जुन करे जाते हैं अब देश भर ले रधालू है जुरिया थे आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय तको सद्धाने दर्बार मा चलती महुत्सा मा पहुची आज लोगन ने मलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेडी मा शामिल हुई जाने वाले हैं बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मु दारे दरपार में 64 वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौधरी को मेंदान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते है बेशुतर के प्रदेश माँ दुसरचरण के चनावब बानावाँंकन प्रक्रिया जारी है जिए मा महासमुन सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुन मा नामांकन रैली मा मुख्यमंतरी विश्चु दिर्साय शामिल होई जिए मा नामांकन रैली में शामिल होँगे शाम पाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बज़े बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंतरी एन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउ दाड़े दरपार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे बीजेपी ने साहू कंडिडेट ना देकर रूप मार चौधरी को मैधान उतारा है तीन बज़े मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाच बज़े रायपूर लोटेंगे कल भी पाच बज़े लोटे थे और उसके बाद रात में साड़े नो बज़े भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आउजन करे जाते हैं आज लोगन ने मुलगात कर ही महासमुद मा तक आज उमन नामांकन रेडि मा शामिल होई हैं आप माल बतादन की प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिवसाय शामिल हुँगी जे मां नामांकन रैली में शामिल होंगे शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चु पुदारे दरपार में 64 वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार साड़े दर्बार में 64 वर्सी मोहत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल हुए तो उहें दूसर डहार आपनल यहू बतादन कि राजणानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयुजन करे जाते महोगसव जारी है जिहां आज मुक्य मंत्र विश्ण देव साय पहुची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगा हावाय जिहां महोचव के आयुजन करे जाते महा समुद मा आज नामांकन रैली मा शामिल हुए आप मले बतादन कि प्रदेश मा दूसर चलनाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिह मा महा समुद बारा बजे महा समुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्रे मंतरी एन शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे तामरो दच साउ के खिलाब चौना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मैंदान उतरा है तीन बजे बिलाई इगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीम साड़ी दर्बार में 64 वी वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यानि साड़े नामांकन में उन्हें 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 साड़े नामांकन में शाम पाज बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साधे नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैज़दान उतारा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज मुख्य मन्त्री विष्य देव साय पहुची सब्दादी दरबार भ Audience ते जगा हावब है तो देश भर लेुए। महुख्य मन्त्री विष्योदेव साय नो चलती महुथमा पहुची आज लोगनले मलगात कर हैं आज मुखे मंतरी विश्ण दिर साय शामिल होई अज बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे सारे बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंतरी एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहद्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैंजान उतरा है 3 बजे बिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बिशुदे उसाय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सियम सदाडी दर्बार में 64 वी वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हवाई आज महासमुद में पहुची नामांकन रैली में उमन शामिल हो ही एकर संगे रायपूर के सदानी दर्बार मां घलो के उमन पहुची उपरात्मा करी सदानी दर्बार मां महोटसों के आयजन करे जाते हैं उमन शामिल हो ही ता आज दू जिला के दवरा करी है आप मला बतादन कि महासमुद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली माउमन शामिल होते तो उहें दूसर डहार आप मला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्धानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोट सफ जारी है जीहां आज मुखे मंत्री विश्ण देव साय पहु आप मला बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चनाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जीहां महासमुद मा नामांकन रैली मा मुखे मंत्री विश्ण देव साय शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे बाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे इस बार बीबीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मेंदान उतर आए तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे, कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाड़ी दरबार जाएंगे सीम सदाड़ी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसों कारेकरम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज मुखे मंत्री विश्ण देव साए पहुची सब्दानी दरबार में उन्हें पहुची आज लोगन ने मलकात करहीं आज मुखे मंत्री विश्ण देव साए शामिल होई है आज मुखे मंत्री विश्ण देव साए शामिल होई है प्रडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ण देव साए और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में चौसटवी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे गैडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मैजदान उतारा है तीन बजे बिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम विश्ण देव साए पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यानि में उन्हें सामिल रहना है साम 5 बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात 9 बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतरा है नामांकन में उन्हें शामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हैड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुन उमन पहुंची नामांकन रैली मा उमन शामिल हो ही आज दौरा के दौरा करी है आप महा समुन मा एक डाहर जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते हैं तो उमें दूसर डाहर आपनल यह हूँ बतादन कि राज़नानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते हैं महा समुन मा आमांकन रैली मा आप मलबतादन कि प्रौरा देश मा दूसर चरण के चलावबर नामांकन प्रकरिया जारी है जे मां महासमुन सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुन मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिरसाय शामिल होगी जे मां नामांकन रैली में शामिल होगी बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बज़े बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्यमंत्री एन श्रेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी मिचुनावी जिनसभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीएम तो शुदारी दरबार में चौसटवी वर्षी मोहदसाव में भी शामिल होंगे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीएम विश्टु देव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाच बजे राइपूर लोटेंगे कल भी पाच बजे लोटे थे और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शदारी दरबार जाएंगे स 64 वी वर्सी महुत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानी साढ़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साढ़े नौ बजे भी कारिक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं सब्दानी दरबार बहुती महती जगा हावाए जी हा महुत्सों करे जाते हैं अज मुखे मंत्री विश्णूदेश साढ़े तको सब्दानी दरबार मां चलती महुत्सा मा पहुची आज बारा बजे महासमुद्ध जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाई गर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतारा है 3 बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीम सदाड़ी दर्बार में 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.12 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हुएं आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उमें दूसर डहार आपनला यहू बतादन कि राज़दानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोग सब जारी है आज मुखे मंत्री विश्ण देश साहे पहुची सब्दानी दर्बार मा चलती महोग सब पहुची आज मुखे मंत्री विश्ण देश साहे बारा बज़े महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे सारे बारा बज़े नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बज़े विलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बज़े राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बज़े राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बज़े महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बज़े नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतारा है तीन बज़े मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बज़े रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बज़े लोटे थे और रात साड़े नौ बज़े रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बज़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज प्रदेश मां दूसर चरन के चनाव बर नावांकन प्रक्रिया जारी है ज़े मां महासमुद सीट खलो के शामिल है और आज महासमुद मां नावांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्चु दिरसाय शामिल होगी तो आज मुख्यमंत्री एन श्रेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे रायपूर लोट जाएंगे सीएं विश्चु देव साय और रात साढ़े नौ बजे रायपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीएंगे तो शुदारी दरबार में चौसटवी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम बिश्चु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से केंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं म आयोजन करे जाते महुद सत जारी है जग़ा हवाय उटी तेस्थल हवाय ज़िह हाँ महुद सते आयोजन करे जाते हो अज मुखे मंतरी विश्चुदेव साहे तक महुद सत म पहुची है जवामा अज दूसर चरण के चलावा बर नामांकन प्रक्रिया जारी है, जे मा महासमुद सीट थेलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्यमंतरी विश्ण दर साय शामिल होगी। शाम 5 बजे राइपूर लोट जाएंगे CM विश्टु देवसाय और रात 9 बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे CM शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज CM विश्टु देवसाय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है जीले के पाउनी पहुचेंगे CM विश्टु देवसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को सम्बोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे CM सदाड़ी दर्बार में 64 वरसी महोत सो कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हुएं आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उहें दूसर डहार आपनले यहू बतादन कि राजदानी राइपुल के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोटसफ जारी है जिहां आज मुखे मंत्री विश्ण देश साहे पहुची सब्दानी दर्बार मा पहुची सब्दानी दर्बार मा बहुती महती जगा हावाय है उती तिस्थल हावाय जिहां महुत्सव के आई जुन करे जाते हैं अब देश भर ले रधालू है जुरिया थे आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय तको सद्धाने दर्बार मा चलती महुत्सव मा पहुची आज लोगन ले मुलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई आप बारे बजे नामांकन रेली में शामिल हुँगे जुद भाजपा प्रत्याशी ब्रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाई गरजीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले है पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसव मे भी वो शामिल होंगे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम विश्टु देव साय पाउनी में चुनावी जन सभा को संबोधित करेंगे शाम को पाच बजे राइपूर लोटेंगे कल भी पाच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शदारी दर्बार जाएंगे सी क्रिम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज मुक्यमंत्री विश्णीदेश साय पहुची, सब्दानी दर्बार बहूती महथी जगा हावाय जाथी थी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाँच बजे राइपूर लोड़ जाएंगे श्रदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसां में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाई इगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार में 64 वी वरसी 100 कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं सब्धानी दर्बार मां महुत्सफ के आयजन करे जाते हैं उमन शामिल हुई तो आज दू जिला के दौरा करी है आप मला बतादन कि महा समुद मा एक ड़ाहर जी हाँ नामांकन रैली मां उमन शामिल हुथे तो उमन दूसर जाहर आप मला यह हुँ बतादन कि राजणानी रायपूर के सब्धानी दर्बार मां आयजन करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय पहुची सब्धानी दर्बार मां चलती महुत्सफ मा पहुची आप मला बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिमा महासमुद सीथ हलो के शामिल है आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्य मंत्री विश्ण देव साय शामिल हुँची बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्य मंत्री इन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के श्रदारी दरबार जाएंगे स अश्रदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीएम विश्टु देवसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजए रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजए लोटे थे और रात 9 बजए रायपूर के सदाडी दरबार जाएंगे सीएम सदाडी दरबार में 64-वी वर्षी महतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12 बजए नमांकन में उन्हें सामिल रहना है जाते हैं आज मुख्य मंध्री विश्वदेव साही पहूची सब्दानी दर्बार बहुती जगहा हावाय है उती तिस्थल हावाय महुत्सव के आयजन करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देर साय तको सद्धाने दर्बार मा चलती महुत्सा मा पहुची आज लोगन ने मुलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रैली मा शामिल हुई रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन शेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे रा लिएपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतरा है तीन बजे मिलाई इगण जिले के पाउनी पहुचेंगे सी अम। बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाच बजे रायपुर लोटेंगे कल भी पाच बजे लोटे थे और राथ साड़े नौ बजे रायपुर के शदारी दरबार जाएंगे सीएम सदाली दर्बार में 64 वी वर्सी महोच सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दूजला के दवरा करी हैं आप में बतादन कि महा समुद मा एक डहार नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते हैं तो उए दूसर डहार आपनला यहू बतादन कि राज़दानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते हैं महा समुद मा नामांकन रैली मा आप में बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी हैं महा समुद सीथ हलो के शामिल है और आज महा समुद मा नामांकन रैली मा मुख्यमंतरी विश्चन दिर्साय शामिल होई तो आज मुख्यमंतरी एन श्रेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे रायपूर लोट जाएंगे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मैज़ान उतार आ है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम मेशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को सम्बोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाड़ी दर्बार जाएंगे सीयम सदाड़ी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी का रिक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं सब्धानी दर्बार मां आयोजन करे जाते हैं नामांकन रैली मा मुख्यमंत्री विश्ण देव साय शामिल होगी राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और राथ साडhö नौ बजे रायपूर के शदारी दर्बार जाएंगे सियम साड़ी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारेक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यानि में उन्हें सामिल रहना है शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे CM विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे CM शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज CM विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है 3 बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे CM बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे CM सदाड़ी दर्बार में 64 वी वरसी महुत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उन्हें दोरा करत हो आज महा समुदो में पहुची नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते हैं तो उमें दूसर जहार आपनला यह हूँ बतादान कि राजबानी रायोपूर के स्टानी दर्बार मा आयोजन करी जाते हैं प्रदेश मां दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है। मुख्यमंत्री विश्ण देव सायर शामिर होंगे। मुख्यमंत्री विश्ण देव सायर शामिर होंगे। मुख्यमंत्री विश्ण देव सायर शामिर होंगे। और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे। सदाडी दर्बार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है। यानी साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है। आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं। अलग-अलग जिला के उन्हें दौरा करत हुएं। अलग-अलग जिला के उन्हें दौरा बजे नामांकन में उन्हें सामिल होना है। नामांकन रैली में शामिल होंगे। भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है। और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम। आज मुक्यमंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे। शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम। शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहतसव में भी वो शामिल होंगे। 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे। पाउनी पहुचेंगे सीम। विश्टु देव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। शाम को पांच बजे राइपूर लोटेंगे। कल भी पांच बजे लोटे थे। और रात साड़े नौ बजे राइपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीम। सदाडी दर्बार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है। यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नौ बजे भी कारिक्रम लगा है। आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं। अलगलग जिला के उन्हें दौरा करत हुए आज महा समुद में पहुची नामांकन रैली में उन्हें शामिल होते हैं। आज महा समुद में पहुची नामांकन रैली में शामिल होते हैं। आज महा समुद में नामांकन रैली में मुख्य मंत्री विश्ण देव सायर शामिल होते हैं। आज महा समुद में पहुची नामांकन रैली में शामिल होते हैं। प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है। और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम। आज मुख्य मंत्री एन श्रेडियूल आपको बता रहे हैं। जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे। शाम 5 बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय। और रात 9 बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम। तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे। 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे। कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे। चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है। रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है, तामरो धत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है। इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंज़ान उतारा है। चौदरी चौदरी में शामिल होना है। यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है। और उसके बाद रात में 9.00 बजे भी कारिक्रम लगा है। आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं। बार बहुती महती जगा हावाय है। ती तिस्थल हावाय है। जी हां महुत्सव के आए जुन करे जाते हैं। देश भर ले धालू यां जुरियात है। आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय तको सब्दाने दर्बार मा चलती महुत्सा मा पहुची। यहां लोगन ने मुलकात कर ही। महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई। यहने वाले हैं बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे। साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे। भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है। और तीन बजे बिलाई गरजी लेके पाउनी पोचेंगे सीम। तो आज मुक्यमंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे। शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम। शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे। 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे। पाउनी पहुचेंगे सीम। विश्णु देव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। शाम को पांच बजे राइपूर लोटेंगे। कल भी पांच बजे लोटे थे। और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शदारी दर्बार जाएंगे सीम। स्टेट के हेड होते हैं। जगा हावाए उती तिस्थल हावाए जी हां महोट सफ्याए जुन करे जाते हैं। आज मुखे मंत्री विश्ण देव साय तको सब्दाने दर्बार मा चलती महोट समा पहुची। यहां लोगन ले मलकात करहीं महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई। बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे। साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल हुँगे। भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है। और तीन बजे बिलाइगर जिले के पाउनी पोचेंगे सियम। तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे। शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सियम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सियम। शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे। 36 गण में आज सियम विश्टु देवसाय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे। पाउनी पहुचेंगे सियम। विश्टु देवसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे, कल भी 5 बजे लोटे थे। और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शदारी दर्बार जाएंगे सियम। सदारी दर्बार में 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है। यानी साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नौ बजे भी कारिक्रम लगा है। आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं। अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हुए। अलग जबाब किसी स्टेट के उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल हुए। बाद बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे। साड़े बाद बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे। भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है। और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम। तो आज मुक्यमंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे। शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साए। और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम। शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे। 36 गण में आज सीम विश्टु देव साए दो जिलों के दोरे पर रहेंगे। जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम। विश्टु देव साए पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे, कल भी पांच बजे लोटे थे। और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीम। सदाडी दर्बार में 64 वर्षी मोहदसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है। यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नौ बजे भी कारिक्रम लगा है। आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं। अलगलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डाहर जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उहें दूसर डाहर आपनला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सदानी दर्बार मा आयुजन करे जाते हैं। आज महा समुद मा नामांकन रैली मा आज महा समुद मा नामांकन रैली मा शामिल होते हैं। नामांकन रैली में शामिल होंगे। भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है। और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम। तो आज मुख्यमंत्री इन शेड्यूल आपको बता रहे हैं। जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे। शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम। शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे। 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे। पाउनी पहुचेंगे सीम। बेश्टु देवसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे। कल भी पाँच बजे लोटे थे। और रात साढ़े नौ बजे रायपूर के शदारी दरबार जाएंगे सीम। सदारी दरबार में 64 वर्सी महोत सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है। साढ़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साढ़े नौ बजे भी कारिक्रम लगा है। आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं। सामिल होते तो उन्हें दूसर डाहार आपनला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दरबार मां आयोजन करे जाते हैं। मुख्य मंत्री विश्ण देश साहे पहुची सब्दानी दरबार मां चलती महूचा मा पहुची यहां लोगन ले मलकात करहीं महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल होई हैं। मुख्य मंत्री विश्ण देश मा दूसर चरण के चलावबर नामांकन प्रक्रिया जारी हैं। मिचुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ण देव साहे और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम। शुदारी दरबार में चौसटवी बरसी मोहुचा में भी वो शामिल ह मिच्टुदेव साहे दो जिलों के दोरे पर रहेंगे। राइपूर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम। विश्ण देव साहे पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। शाम को पांच बजे राइपूर लोटेंगे। कल भी पांच बजे लोटे थे। और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शदारी दरबार ज पांच बजे भी कारकरम लगा है। आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं। आज मुख्य मंत्री विश्ण देश साहे पहुची सब्दानी दरबार बहुती महती जगा हावाय है। तिस्थल हावाय जी हां महुत्स के आए जुन करे जाते हैं। दरबार बजे महासमुद्ध जिले के लिए वो रवाना होंगे। शाहे बारा बजे नामांकर रैली में शामिल होंगे। भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकर रैली है। और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सियम। तो आज पूर्पूर के शुदारी दरबार जाएंगे सियम। तो शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे। 36 गण में आज सियम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे। जिले के पाउनी पोचेंगे सियम। बिश्टु देव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे, कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीयम साड़े दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जब आप किसी स्टेट के हेड होते हैं साड़े नामांकन रेली में शामिल होते तो उन्हें दूसर जहार आपनला यहीं बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मां आयोजन करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्चुदेव साई पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती महुच्य मा पहुची आउ यहां लोगन ले मलकात करहीं आज मंने नामांकन रेली मा शामिल हुँई आपनला बतादन कि रदेश मा दूसर चरन के चिनावब नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्यमंतरी विश्ण दिर साय शामिल होगी बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंतरी एन श शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे दत साउ के खिलाब चौना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मेंदान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम बिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीम शदाड़ी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जब आप किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं यानि सामिल है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचनेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहद्सव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंजान उतरा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पौनी पहुचेंगे सी-म बैशुदे उसाय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाठ बजे रायपुर लोटेंगे कल भी पाठ बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोचसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यानि में चुनावी जिन सभा को संबोदित करेंगे शाम पाज बजे राइपूर लोड जाएंगे CM विश्टु देवसाई और रात साड़े नो बजे राइपूर के शृदारी दर्बार जाएंगे CM शृदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहतसाव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज CM बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंज़ान उतारा है 3 बजे बिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे CM बिशुदे उसाय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे CM सदाडी दर्बार में 64 वरसी 100 कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग-दिला के उमन दौरा करत हवाएं आज महा समुन अमन पहुची नामांकन रैली मा उमन शामिल होहीं एक डाजके रायपूर के सदाणी दर्बार मा घलो के उमन और के उमन पहुची उपरातना करी सदाणी दर्बार मा महोःजान करे जाते हैं आज दूजिला के दौरा करी हैं आप मला पतादन कि महासमूद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उहें दूसर डहार आप मला यहू बतादन कि राज़दानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोग सब जारी है जीहां आज मुखे मंतरी विश्ण दिर्साय शामिल होते हैं बारा बजे महासमूद जिले के लिए वो रावाना होंगे वाज़दानी नामांकन रैली में शामिल होंगे जो भाषपा प्रत्याशी ब्रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के प आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोड जाएंगे CM विश्णु देव साय और रात साधे नौ बजे राइपूर के श्रदारी दर्बार जाएंगे CM तो श्रदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज CM विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीयम साड़ी दर्बार में 64 वी वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं महोच सब जा ज़ा रही है नामांकन डेली मा मुख्यमंत्री विश्ण देव साय शामिल होंगे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सियम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीयम बिश्टु देव साय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतारा है 3 बजे बिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बिशुदेव साय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सियम सदाडी दर्बार में 64 वर्सी महुत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हवाई आज महा समुन उमन पहुची नामांकन रैली मा उमन शामिल हो ही एक संगे रायपूर के सदानी दर्बार मा घलो के उमन पहुची उपरात्मा करी सदानी दर्बार मा महुत्सों के आयजन करे जाते जिहां उमन शामिल हो ही आज दू जिला के दौरा करी हैं आप मनला बतादन कि महासमुद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उहें दूसर डहार आप मनला यहू बतादन कि राजदानी रायपुर के सब्धानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोट सब जारी है जीहां आज अज बतादन कि राजदान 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 क मुंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साधे नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंग कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी बारा बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैंदान उतारा है तीन बजे बिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पा बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं बहुत सब जारी है आज मुखे मंत्री विश्टेश साय पहुची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगा हावाय है ती स्थल हावाय है जिहां महोच सथ आय जुन कररे जा आज आज मुखे मंत्री विश्च्छी साय तको वाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सियम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सियम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सियम तो शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सियम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीविजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को सम्भोदित करेंगे शाम को पांच बजे राइपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोचसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाल रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीएम शुदारी दर्बार में 64 वी बर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम बिश्टु देव साय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतारा है 3 बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे बिशुदे उसाय पहुचेंगे जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे शदाडी दर्बार में 64 वी वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज मुखे मंत्री विश्चुदेश साहे पहुची सब्दानी दर्बार में चलती महोटसों में पहुची आज लोगन ले मलकात करही महा समुद में तको आज उन्हें नामांकन रेली में शामिल हुई आज महा समुद में शामिल हुई भाषपा प्रत्याशी भूप कुमारी चौध्री की नामांकन रेली है और तीन बज़े बिलाईगाड जिले के पाउनी पोचेंगे सिएम तो आज मुखे मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाँच बजे राइपूर लोड जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीयम साड़ी दर्बार में 64 वी वरसी मोहतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं प्रदेश मां दुसरा चरण के चलाओ बर ना मांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिर साय शामिल होगी जे मां नामांकन रैली में शामिल होगी शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन श्रेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुन जिनसभा को संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौव बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहद्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतारा है 3 बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी की महुत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानी 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जिला के दौरा करी है आप में बतादन कि महा समुद मा एक डहार जी हां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उन्हें दूसर डहार आप में यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते हैं आज मुखे मंत्री विश्ण देश साहे पहुची सब्दानी दर्बार मा आप में बतादन कि प्रदेश मा दूसर चलनाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महा समुन सीथ हलो के शामिल है और आज महा समुन मा नामांकन प्रक्रिया जारी है और तीन बजे विलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साई और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंजान उतारा है तीन बजे बिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते है प्रदेश मान का आएजन करे जाते है आज प्रदेश मान घर lot में साड़े नो बजेड है प्रदेश मान दुसर्चरण के चलावबर न वांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीट खलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंतरी विश्चु दिरसाय शामिल होगी जे मां नामांकन रैली में शामिल होगी बाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंतरी एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चु चुरुदारे दरपार में 64-वी वर्षी मोहत्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो धत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंज़ान उतारा है तीन बजे मिलाई इगर जिले के पौनी पहुचेंगे सीयम बिशुदेव साय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे, कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़ह नुबजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे गशे FCM शदाडी दर्बार में 64-वी वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यहाँ में रहना है नामांकन रैली में उन्हें में सामिल रहना है जहां वो जाने वाले हैं पावने में चुनावी जिन सभा को वो सम्बोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोड जाएंगे CM विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे CM शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज CM विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है 3 बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे CM बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे CM सदाड़ी दर्बार में 64 वी वरसी महुत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हवाई आज महा समुन उमन पहुची नामांकन रैली मा उमन शामिल हो ही कसंगे रायपूर के सब्दानी दर्बार मा घलो के उमन पहुची उपरात्मा करी सब्दानी दर्बार मा महुत्सों के आयजन करे जाते हैं उमन शामिल हो ही ता आज दू जिला के दौरा करी है आप मला बतादन कि महासमुद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उहें दूसर डहार आप मला यह हूँ बतादन कि राजणानी रायपूर के सब्धानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महुत सब जारी है जीहां आप मला बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिमा महासमुद मा नामांकन रैली मा मुखे मंत्री विश्ण दिर साय शामिल हों ही बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे जो भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचरेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री इन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के श्रदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे इस बार बीजेपी ने साहू कंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मैज़दान उतार आये तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम विश्टु देवसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपुर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और राथ साड़े नौ बजे रायपुर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64-वी वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं रात साड़े नौ बजे रायपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैंजान उतरा है 3 बजे बिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात साड़े 9 बजे रायपूर के शदाडी दरबार जाएंगे सीयम साड़ाडी दरबार में 64 वी वरसी महोटसो कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े 12 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दूजला के दवरा करी हैं आप में बतादन कि महासमूद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते हैं तो उन्हें दूसर डहार आप में यहूँ बतादन कि राज़दानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय पहुची सब्दानी दर्बार मा उन्हें पहुची आज लोगन ने मलकात कर ही महासमूद मा तको आज उन्हें नामांकन रैली मा शामिल हो ही आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय शामिल हो ही बारा बजे महासमूद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाई गर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री इन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतारा है 3 बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बेशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सियम सदाडी दर्बार में 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हवाई आज महा समुन उमन पहुंची नामांकन रेली मा उमन शामिल हो है राइपूर के सब्दानी दर्बार मा घलो के उमन पहुंची आज मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय पहुची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगा हावाय उती तिस्थल हावाय जी हाँ महुतस के आये जुन करे जातों अधेश भर ले रधालू है जुरिया थे आज मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय तको सब्दानी दर्बार प्रदेश मां दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिए मां महासमुन सीथ हलो के शामिल है आज महासमुन मां नामांकन रेली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिवसाय शामिल हुई शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीएम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंज़ान उतारा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग-अलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद में पहुंची नामांकन रैली में उमन शामिल हुई आज दौरा के दौरा करी है आज दौरा करी है आज मुखे मंत्री विश्युदेव साह पहुची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगह हावाय है पहुची सब्दानी दर्बार में छलती महती है आज लोग अन्य मुखे मंत्री विश्युदेव साह पहुची नामांकन रैली में शामिल हुई आज महा समुद में बुजए महा समुद जिले की लिए वो रवाना होंगे साड़े बारे बज़े नामांकन रैली में शामिल होंगे जो भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बज़े बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्य मंत्री इन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बज़े राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बज़े राइपूर के श्रदा दर्बार जाएंगे सीम तो श्रुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मैंदान उतारा है तीन बज़े मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बज़े रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बज़े लोटे थे और रात साड़े नौऑ बज़े रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीम सदाड़ी दर्बार में 64 वी वर्सी मोहोतसों कार current में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जब आप किसी स्टेट के हेड होते हैं आप में बतादन की प्रदेश मां दुसर चरण गरे नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं आप को बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे बिलाई इगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साले नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं प्रदेश मां दूसर चरण के चलाव भर नामांकन प्रक्रिया जारी है जवाब किसी स्टेट के चलाव भर नामांकन प्रक्रिया जारी है जाएंगे सीम विश्टुदेव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसाम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टुदेव साय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहाँ से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैज़ान उतारा है तीन बजे मिलाई गर्ण जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाडी दरबार जाएंगे सियम सदाडी दरबार में 64 वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है चनावाबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिसमा महासमुन सीट खलो के में शामिल है आज महासमुन मा नामांकन रैली मा मुखे मंद्टरी विष्ण दिर्सायर शामिल हो ही बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बज़े बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करे जाएंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजए राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो धत साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाइ इगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदेव साई पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाच बजे लोटे थे और रात साढ़े नो बजे रायपूर के शधाडी दरबार जाए सदानी दर्बार में 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9.30 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जला के उमन दौरा कराथ हवाए, आज महा समुद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होतें, तो उन्हें दुसर डहार आपनल यहू बतादन कि राजदानी राइपूर के सब्दानी दर्बार मा आयूजन करी जातें घटार जारी है जे हाज मोख्य मंद्री विश्विश्य देश आयग पहुंची सब्धानिय दर्बार में चलती महूंचा महा पहुंची यहाँ लोगान ले मुलाकात करी महाँ समुन मा अगे नमांकन रेली मा शामिल हुई मुख्य मंत्री विश्ण देव साय शामिल होंगे शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी बारा बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैधान उतारा है तीन बजे मिलाई गर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे, कल भी 5 बजे लोटे थे और रात сाड़े 9 बजे रायपूर के शदारी दर्बार जाएंगे सीयम सदारी दर्बार में 64 वी वरसी मोटसो कारिक्रम में उन्हें शामील होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं आज बारा बजे महांसंमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोच रहें हैं तो आज मुख्यमंतरी एन स्टेटूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे CM विश्टु देवसाय और रात साधे नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे CM तो शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज CM विश्टु देवसाय दो जिलों के दौरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दौरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं रायपूर के सदानी दर्बार मा आयजन करे जाते महोँचसण जारी है जी है आज मुक्चे मंत्री विश्नुदेव साई पहुची सदानी दर्बार बहुती महती जगह हावै तिस्थल हावै महोँचसण करे जाते हैं भर ले रधालू है जुरिया थे और आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय तको सदाने दर्बार मा चलती महूत समा पहुची और लोगन ने मलकात कर ही महासमुद मा तको आज नामांकन रेली मा शामिल हुई पत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जीले के पाउनी पहुचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जीले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैंजान उतरा है तीन बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सीयम सदाड़ी दरबार में 64 वी वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नौ बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं महोत्सों के आयजन करे जाते हैं उन्हें शामिल हो ही ता आज दूजला के दवरा करी हैं आप में बतादन कि महा समुद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते हैं तो उन्हें दूसर डहार आपनला यहू बतादन कि राजदानी रायपुल के सब्दानी प्रदेश मां दुसर चरण के चलाव बर नावांकन प्रक्रिया जारी है जब महासमुन सीठ हलो के शामिल है और आज महासमुन मां नावांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिरसाय शामिल हुई प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नावांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीठ है दारे दरपार में 64 वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतर आ है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीयम साड़ी दर्बार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं जवाब किसी स्टेट के बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है जवाब किसी स्टेट के बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैंजान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं तर देश मां दूसर चरन के चलावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुखे मंतरी विश्चु दिर्साय शामिल होंगी जे मां नामांकन रैली में शामिल होंगी जो भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुखे मंतरी एनफ शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्णु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीएम तो शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीएम विश्णु देव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे राइपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शदारी दर्बार उन्हें शामिल होना है यानी साढ़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साढ़े नौ बजे भी कारेकर्म लगा है जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं प्रदेश मां दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जि मां महासमून सीथ हलो के शामिल है प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन श्रेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंज़ान उतारा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साले नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज मुखे मंत्री विश्ण देश साहे पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती महुच्छा मा पहुची आज लोगन ले मुलकात कर ही महा समुद में तको आज उमन नामांकन रेडी मां शामिल हुई आज मुखे मंत्री विश्ण देश मां दुसरे चलती में तको आज उमनांकन रेडी में शामिल हुई भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेडी है और तीन बज़े बिलाईगर जिले के पाउनी पोचिंग सीम तो आज मुक्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहद्सव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैंजान उतरा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आपनल यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मां आयोजन करे जाते महोट सब जारी है आज मुखे मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती महोट समा पहुची आज मुखे मंत्री विश्ण दिर्साय शामिल हूई आज मुखे मंत्री विश्ण दिर्साय शामिल हूई जो भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँठ बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँध बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते तो उन्हें दूसर जहार आपनला यहू बतादन कि राज़ानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मां आयोजन करे जाते महोग सब जारी है आज मुख्य मंत्री विश्ण देश साए पहूची सब्दानी दर्बार मां चलती महोच्य मा पहूची यहां लोगन ले मुलकात करी महा समुद मा तको आज उन्हें नामांकन रेली मां शामिल होई जे मा महा समुद सीथ खलो के शामिल है और आज महा समुद मा नामांकन रेली मा मुख्य मंत्री विश्ण देश साए शामिल होई बारा बजे महा समुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे जो भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्र इन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के श्रदारी दरबार जाएंगे सीम त आएंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी बारा बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से केंडिडेट है तामरोधत साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हैड होते हैं प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिमा महासमुन सीथ खलो के शामिल है आज महासमुन मा नामांकन प्रक्रिया मा मुख्यमंत्री विश्ण देव साय शामिल होंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ण देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्ण देव साय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैंजदान उतारा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आपनले यह बतादन कि राज़णी रायपुर के सद्धानी दर्बार मां आयोजन करे जाते हैं आज मुखे मंत्री विश्शुदेव साय पहुँची सद्धानी दर्बार मां चलती महुच्आ मां पहुची लोगनले मुलकात करहीं आज इने वाले हैं 12 बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे विलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सियें तो आज मुक्य मुंत्री इन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सियें विश्टु देव साए और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सियें तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सियें विश्टु देव साए दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतरा है 3 बजे बिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे CM बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दरबार जाएंगे CM संदाडी दरबार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हवाई आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उम्हें दूसर जहार आपनला यह हूँ बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दरबार मा आयुजन करे जाते महोग सब जारी है आज मुखे मंत्री विश्ण देव साहे पहूंची सब्दानी दरबार मा नामांकन रैली मा आपनला बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महा समुन सीथ हलो के शामिल है और आज महा समुन मा नामांकन रैली मा मुखे मंत्री विश्ण देव साहे शामिल हूँई जे मा नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम आज मुखे मंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीएम शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को बैजान उतरा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीएम नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते है आपनले यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मां आयोजन करे जाते महोट सब जारी है आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती महोट से मह पहुची आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय शामिल हुई बारा बज़े महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे सारे बारा बज़े नामांकन रेली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बज़े विलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बज़े राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बज़े राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहत्सा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बज़े महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बज़े नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो धत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बज़े मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बज़े रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बज़े लोटे थे और रात साड़े नो बज़े रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बज़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अज मुखे मंथ्री विश्रो देश साए तको सब्दानी दर्बार मा चलती महुचे मा पहुची यहाँ लोगनले मलकात कर ही महासमुद मा तको आज मन नामांकन रेडी मा शामिल हुई आप में लबतादन की प्रदेश मा दूसर चरण के चनाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महासमुन सीथ खलो के शामिल है और आज महासमुन मा नामांकन रैली मा मुख्यमंत्री विश्चु दिर साय शामिल हुगी शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्यमंत्री एन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्णु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीएम तो शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामर दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पवनी पहुचेंगे सीयम विशुदे उसाय पवनी में चुनावी जनसवा को सम्भोधित करेंगे शाम को पांच बजे राएपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे राएपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सीएम सदानी दर्बार में 64 वी वर्सी महोट सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानी 12 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हैड होते हैं अलग अलग जला के उमन्हें दौरा करत हुईं आज महा समून्हों में पहुची नामांकन रेली मा उमन सामिल हो हैं कासंगे राइपुर के सदानी दर्बार मां घलो के उमन करे जाते जीए उमन कारिक्रम लिए विश्ण देव साहे पहुची सब्दानी दर्बार माँज़न पहुची सब्दानी दर्बार माँची महोटी जगहा हावाई उती तिस्थल हावाई जी हां महोट शब करे जाते हैं। आज मुखे मंत्री विश्ण देव साय तको सब्दाने दर्बार मा चलती महुत्या मा पहुची आज लोगन ले मलगात करहीं महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई आज मुखे मंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतार आए 3 बजे बिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदेव साय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दूजला के दर्बा आप मला बतादन कि महासमुद मा एक डहार नामांकन रैली मा उमन शामिल होते है हार आपमला येहू बतादन कि राजदानि राइपूर के सब्दानी दर्बार मा आयीजन करिया ओध महोक सभ जारी है यहां लोगन ने मलकात कर ही महासमुद में तको आज उमने नामांकन रैली में शामिल हुई आप में बतादन की प्रदेश मां दुसर चरण के चलावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुखे बजे बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्नुदेव साय और र 37 गर्ण में आज सीम विश्नुदेव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है त शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे, कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नव बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीम, साडाडी दर्बार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन मे उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते है सब्दानी रायपूर के सद्दानी दर्बार मां आयोजन करे जाते है आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सद्दानी दर्बार मां चलती महुच्य मां पहुची आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साहे पहुच्य मां बजे महासमुद्ध जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे भाश्पा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो धत साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं गाल पिकसी जवाब किसी स्टिट के हेड है नामांकन रैली में मुख्य मंत्री विश्ण देव साय शामिल होंगे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहत्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है यहां से केंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मैधान उतरा है 3 बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सीम सदाड़ी दरबार में 64-वी वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जिला के दौरा करी हैं आप में बतादन कि महा समुद मा एक डाहर जी हां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उसे दाहर आपनला यह हूँ बतादन कि राज़्दानी रायपूर के सदानी दरबार मा आयोजन करी जाते महोत्सों जारी है जी हां आज मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय पहुची सदानी दरबार मा चलती महोत्सों मा पहुची आज लोगन ले मलकात कर ही महा समुद मा तको आज उमन नामांकन रैली मा शामिल हो ही आज महा समुद मा नामांकन रैली मा मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय शामिल हो ही साड़े बारे बज़े नामांकन रैली में शामिल होंगे बाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बज़े बिलाई गरजीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले है पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बज़े राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बज़े राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे विश्टु देवसाय पाउनी में चुनावी जन सभा को संबोधित करेंगे शाम को पाच बज़े राइपूर लोटेंगे कल भी पाच बज़े लोटे थे और रात साढ़े नौ बज़े राइपूर के शदारी दरबार जाएंगे सीम शदारी दरबार में 64 वी वर्सी मोहद कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बज़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9.30 बज़े भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं करें आप मला बतादन कि महासमुद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली माव मन शामिल होते तो वहें दूसर डहार आप मला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोग सब जारी है जीहां आज मुखे मंत्री विश्चुदेव करें आप मला बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जीहां महासमुद मा नामांकन रैली मा आज मुखे मंत्री विश्चुदेव साय शामिल हो ही बारा बजे महासमुद जीले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे जो भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री इन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साए और रात साड़े नौ बजे राइपूर के श्रदारी दरबार जाएंगे सीम तो श्रदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसम में भी वो शामिल होंगे बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चाधरी को मैंदान उताराएं तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदारी दरबार जाएंगे सीम सदारी दरबार में 64-वी वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9.00 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दूज़िला की दवरह करी हैं आप मला बतादन की महा समुद मा एक ड़ार जीहां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते हैं तो उसक्त ड़ार आपनला यहू बतादन की राज़नानी राइपूर के सदानी दरबार मा आयूजन करी जाते अज भर लेच रधालू है जूरियात हे आज जो गनले म मलतगात करई महा समूध में तको आज ना वांकन रेली मा शामिल हुई आप मलें बता दन की प्रदेश मा दूसर चरण के चनाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी हे जहां। जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साधे 9 बजए राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को बैदान उतार आ है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पौनी पहुँचेंगे सीयम बेशुदय उसाए पौनी में चुनावी जन्सभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदानी दर्बार में 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाल रात में 9.30 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जिला के दौरा करी हैं आप में पतादन कि महा समुद मा एक डाहर नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उसे दूसर डाहर आप में यहूं बतादन कि राज़दानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आईजन करे जाते पर देश मा दूसर चरण के चलाव भर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्चु दिर साय शामिल हूँ है तो आज मुख्यमंत्री एन श्रेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्चु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहत्सा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्चु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पवनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाइ पवनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सियम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं प्रदेश में बाद रहने साड़े नामांकन में सामिल होते हैं प्रवाना होंगे सारे बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे जो भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंतरी एन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोड़ जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोह अज सब में भी वो शामिल होंगे तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम विश्टु देव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे राइपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शदारी दरब आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं सब्दानी दर्बार बहुती महती जगह हावाय जी हां महोट सत्या आय जुन करे जाते हैं अज मुखे मंत्री विश्टु देव साय तको सब्दानी दर्बार माचलती महोट सा मह पहुची अज मुखे मंत्री विश्टु देव साय शामिल हुई और तीन बजे विलाईगर जीले के पाउनी पहुचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतारा है 3 बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदेव साई पहुचेंगे चौनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं बजे नामांकन रैली में उन्हें शामिल होते हैं आज मुक्यमंत्री विष्ण देव साय पहुची सब्धानी दर्बार बहुती महती जगा हावाई जिस्थ हल हावाई है जुरियात है और आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय तको सद्धाने दर्बार मा चलती महुत समा पहुची और लोगन ने मलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे विलाई गर्जीले के पाउनी पहुचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैंजान उतरा है 3 बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दरबार जाएंगे सीम सदाडी दरबार में 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दूजला के दवरा करी हैं आप मला बतादन कि महा समुद मा एक डाहार आपनला यहू बतादन कि राज़दानी राइपूर के सदानी दरबार मा आयोजन करी जाते हैं आज मुखे मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सब्दानी दरबार मा पहुची आज लोगन ले मला कात करी महा समुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई आप मला बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है कि आज अज नाम्कन रेली मा मुखे मंत्री विश्ण दिरसायर शामिल हुई 12बुची महा समुद जिले के लिए वो रवाना होंगे 12बुची नामांकन प्रकॉष्ण Lyam में शामिल हुई जो भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरि की नामांकन प्रक्री जाएंगे सीम विश्णु देवसाय और रात साधे 9 बजए राइपूर के श्रदारी दर्बार जाएंगे सीम तो श्रदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहत्साम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देवसाय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंज़ान उतारा है 3 बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदेव साय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हवाएं आज महा समुद में पहुची नामांकन रैली मा उमन शामिल होते हैं एक संगे राइपूर के सदाडानी दर्बार मा घलो के उमन पहुची उपरात्मा करी सदाडानी दर्बार मा महोटसों के आयोजन करे जाते हैं आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय तक को सदाडानी दर्बार मा चलती महोटसों मा पहुची उपरात्मा पहुची उपरात्मा करे जाते हैं आज मुखे मंत्री विश्ण देश के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारबजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ण देव साए और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्ण देव साए दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंजान उतरा है 3 बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम विशुदे उसाय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीयम साड़ी दर्बार में 64 वी वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दूजिला के दौरा करी हैं आप मला बतादन कि महा समुद मा एक डाहर जिहां ना मांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उहें दूसर डाहर आप मला यह हुँ बतादन कि राज़नी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोग सफ जारी है जिहां आज आज महा समुद मा आज मुखे मंतरी विष्ण दिर साय शामिल होगी नामा आज़ने वाले हैं बारा बुजे महा समुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बुजे नामांकन रैली में शामिल होंगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामां आज मुखे मंतरी इन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोड जाएंगे सियम विष्ण देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के श्रदारी दरब इस बार में 64 वी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीयम विष्ण देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैज़दान उता रहा है तीन बजे मिलाई गर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे, कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वर्सी Somete Catsum कारेक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.00 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साले नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज लोगन ले मलकात कर ही महासमुद में तक आज नामांकन रेडी मां शामिल हुई आप मले बतादन की प्रदेश मां दूसर चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिर्साय शामिल होगी जे मां नामांकन रैली में शामिल होगी शाम पाजपा प्रत्याशी विश्ण दिर्साय शाम पाज़े राइपूर लोड़ जाएंगे सीथ हैं दारे दरपार में 64 वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होगे बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मैंदान उताराये तीन बजे आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हवाएं आज महा समुद मा एक डाहर जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते आज महा समुद मा तको आज उमन नामांकन रैली मा शामिल होई अब बता दन की प्रदेश मा दूसर चरण के चनाव नामांकन प्रक्रिया जारी है जिवा महा समुद मा नामांकन रैली मा मुक्य मंत्री विश्ण दिरसाय शामिल होई ने वाले हैं 12 बजे महा समुद जिले के इलिए वह रवाना होंगे साड़े बारे बज़े नामांकन रैली में शामिल होंगे बाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बज़े बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सियम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वा में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे पी ने साहू कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मेंदान उता रहा है तीन बज़े मिलाई गर्जीले के पाउनी पहुचेंगे सियम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बज़े रायपूर लोटेंगे कल भी पा आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोट सब जारी है आज मुक्य मंत्रि विश्वदेव साय पहुची सब्दानी दर्बार मा चलती महोट सामा पहुची यहाँ लोगं नमलकात कर ही महासमुद मा तक आज आज मनन नामांकर रेडि मा शामिल हुई आप में लबतादन की पुरदेश मां दूसर चरण के चलावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिए मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिवसाय शामिल होगी शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीएम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो धत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बिश्दे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे राएपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे राएपूर के शदारी दर्बार जा आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुठे मंत्रि विश्न देव साय पहुछी सदांडी दर्बार बहुती महती जगहा हावाय महुथसोब के आज जुर्या जाते हैं आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय तको सद्धाने दर्बार मा चलती महुच्य मा पहुची और लोगन ने मुलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे बाशपा प्रत्याशी ब्रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन दुशुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो दुशुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे दत साउ के खिलाब चौना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे राएपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे राएपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सीम साड़ी दरबार में 64 वी वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में सामिल होते हैं यजिन सभा को वो सम्दूत करेंगे जन सभा को वो संबोदित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे CM विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे CM शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज CM विश्टु देवसाय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतारा है 3 बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे CM बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे CM सदाडी दर्बार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हुएं आज महा समुद मा एक डाहर जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उएं दूसर डाहर आपनला यहू बतादन कि राज़्दानी राइपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते आज महा समुद मा नामांकन रैली मा आपनला बतादन की प्रदेश मा दूसर चरण के चलावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महा समुद सीथ हलो के शामिल है और आज महा समुद मा नामांकन रैली मा मुख्य मंतरी विश्चु दिरसाय शामिल होगी बारा बजे महा समुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुक्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्टु देव साए और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीएम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साधे नव बजे रायपूर के शदाडी दरबार जाएंगे सीयम सदाडी दरबार में चौशचवी वरसी моहोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है आज महासमुन इसे आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोदित करेंगे शाम 5 बजे राईपूर लोट जाएंगे CM विश्टु देवसाय और रात 9 बजे राईपूर के शुदारी दरबार जाएंगे CM शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज CM बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतारा है 3 बजे बिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे CM बिशुदे उसाय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे CM सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हुएं आज महा समुद में पहुची नामांकन रैली मा उमन शामिल हो ही एक संगे राइपूर के सदाडानी दर्बार मा घलो के उमन पहुची वपरात्मा करी सदाडानी दर्बार मा महुच्छोफ के आयोजन करे जाते हैं आज मुखे मंतरी विश्चोदेश साय तक सदाडानी दर्बार मा चलती महुच्छा मा पहुची यहां आज मुखे मंतरी विश्चोदेश साय शामिल होई 12 बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साभे बारह बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाषपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज हमके मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे रायपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साढ़े नौ बजे रायपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है 3 बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सियम साड़ी दरबार में 64 wACTPatrick में उन्हें शामिल होना है यानि 12vable बजे नमांकन में उन्हें सामिल रहना और उसके बाल रात में साड़े नो बजे भी करेक्रम लगा है अज जवाब किसी स्टेट के ह future होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डाहर जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल हुए तो उहें दूसर डाहर आपनला यहू बतादन कि राजणानी राइपूर के सब्दानी दर्बार मा आयुजन करे जाते महुद सफ जारी है जिहां आज मुक्य मंत्री विष्णुदेव साहे पहुची सब्दानी दर्बार मा आपनला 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 पतादन कि राइपूर देश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्यमंत्री विश्ण दिर साय शामिल हों ही साड़े बारे बुचरी नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचरेंगे सीएम तो आज मुख्यमंत्री एन श्रेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के श्रदारी दरबार जाएंगे सीम तो श्रदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसाव म और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूपकुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साओ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूपक और आज साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मंख्य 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 म प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्यमंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैंदान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पौणी पहुचेंगे सियम बेशुदे उसाय पौणी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दरबार जाएंगे सीम, सदाडी दरबार में 64 वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिकर्म लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है आज बारा बजे नामांकन में सामिल होंगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चोधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचनेंगे सिम्त आज मुख्यमंतरी एन श्रेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे बारा बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को बज़ान उतारा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाल रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते है अपनले यहू बतादन कि राज़दानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोट सब जारी है आज मुखे मंत्री विश्ण देव साई पहुची सब्दानी दर्बार मा चलती महोट सब पहुची आज मुखे मंत्री विश्ण देव साई शाइ शामिल हूई बारा बज़े महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे सारे बारा बज़े नामांकन रेली में शामिल होंगे भाश्पा प्रत्याशी रूप कुमारी चोधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे विलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री इन शेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टुदेव साय और रात साढ़े नौबजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टुदेव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंज़ान उतारा है 3 बजे बिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वी वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग-अलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद में पहुचि नामांकन रैली में उमन शामिल होतें ये हूँ बतादन कि राजडानी राैपूर के संद्धानी दर्बार में आयोजन करे जाते पहोगसण जारी है प्रदेश मां दुसर चरण के चनाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीट खलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंतरी विश्चु दिर्साय शामिल होगी जे मां नामांकन रैली में शामिल होगी बाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंतरी एन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चु प्रुदारे दरपार में 64-वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मैदान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं माहा आयूजन करे जाते महोट सब जसफा जारी है आज मुक्य मंत्रि विशुदेव साय पहूँची सब्दानी दर्बार बहुती जगह पहुन आज बनदोगल ने शामील हुई आज महासमुद मा नामांकन देली में मुख्यमंत्री विश्ण देव साय शामिल होंगे रात साड़े नौ बजए रायपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सियम तो शुदारी दर्बार में 64 विश्ण देव साय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजए महासमुद जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि साड़े बारा बजए नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मेंदान उता रहा है तीन बजए मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजए राइपूर लोटेंगे कल भी 5 बजए लोटे थे और रात 9 बजए राइपूर के सदाड़ी दर्बार जाएंगे सीयम सदाड़ी दर्बार में 64 वरसी महोत्सों कारक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल हुए तो उन्हें दूसर जाहर आपनले यहीं बतादन कि राज़्दानी रायपुर के सद्दानी दर्बार मां आयोजन करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्चुदेव साह पहुची सद्दानी दर्बार मां आपनले बतादन कि प्रदेश मां दूसर चरण के चनाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है आज मुख्य मंत्री विश्चुदेव साह पहुची सद्दानी दर्बार मां आपनले बतादन कि प्रक्रिया जाने बतादन कि प्रक्रिया जिन सभा को संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्चुदेव साह और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्चुदेव साह दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है इस बार बीजेपी ने साह कंडिडेट ना देकर रूप मारी चौदरी को मैंदान उतरा है तीन बजे बिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदेव साह पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और राच साड़े 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीम सदाड़ी दर्बार में 64 वरसी महुतसों कारेक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है जबाब करेंगे चुनावरे नामांकन प्रक्रिया जारी है जिमा महासमुद सीट खलो के शामिल है और आज महासमुद माना मांकन रेली मां मुख्यमंत्री विश्चु दिरसायर शामिल हुई शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीट आज मुख्यमंत्री एन श्रेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो धत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंज़ान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 विश्टी मोह ट्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिकरम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं विश्ण देव साहे पहुची सब्दानी दरबार बहुती जगा हावाई उतीति इस्थल हावाई जी हाँ महुत्स सफे आहें जुन करे जातो दय जो पढ़्ले भले धालों या जुरियात है आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय तको सद्दाने दर्बार मा चलती महुच्य मा पहुची आज लोगन ने मुलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज हमके मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णुदेव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे तीन बजे जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शदाडी दरबार जाएंगे सीयम शदाडी दरबार में 64 वर्सी मोहतसो कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मंखे मंत्री विश्णदेव साय पहुची सब्दानी दर्बार बहुती जगा हाँ है तिस्थल हाँ है जी हां महुतसते आये जोन करे जाते हैं प्रुर देश मां दूसर चरण के चनावब नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंतरी विश्ण दिवसाय शामिल हुँए बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्यमंतरी एन शुदारी दर्बार जाएंगे सीएम तो शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मेंधान उतार आए तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम बिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शदाडी दरबार जाएंगे सीएम शदाडी दरबार में 24 व़र्षी मोहतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यानि साड़े नामांकन में उन्हें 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 साड़े नामांकन में शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहत्साम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतरा है तीन बजे मिलाई गर्ण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीअम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीम, सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोचसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिकर्म लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है इस दो पता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाज बजे राइपूर लोट जाएंगे CM विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे CM शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज CM विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतर आ है 3 बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे CM बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे CM सदाड़ी दर्बार में 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं शदाड़ी दर्बार में उन्हें उन्हें शामिल होना है आप में बतादन की पुरदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिए मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रेली मा मुख्यमंत्री विश्ण दिर साय शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे सारे बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे जुद भाषपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्यमंत्री इन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे स मश्रुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे बीजेपी ने साहू कंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मैंदान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीएम विश्टु देव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बज़े रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बज़े लोटे थे और रात साढ़े नोग बज़े रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे स्यएम शदाड़ी दरबार में चौसटवी वर्सी मोहत्सों कारिकरम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं यानि साम पाच बजे रायपूर लोड जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे रायपूर के श्रदारी दरबार जाएंगे सीम तो श्रुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहत्सव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी बारा बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से केंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैधान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सीयम साड़ी दरबार में 64-वी वर्सी महोत्सों कारक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं करेंगे चनावाबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जबा महासमौन सीट हिलो के शामिल है आज महासमौन मढ रेली मं मुख्यमंटरी विश्ण全 देर्शाय शामिल होते हैं तो आज मुख्यमंटरी एन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे CM विश्टु देवसाय और रात साधे नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे CM तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहत्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज CM विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं रायपूर के सदानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महूच सफ जारी हैं मुख्य मंध्री विश्mitेर साइप पहुँची सदानी दर्बार मां बहुती महती जगह हावम है उती तीस्थल हावहें महूच सफ आयोजन करे जाते हो आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय तको सद्धाने दर्बार मा चलती महुच्छा मा पहुची और लोगन ने मलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रैली मा शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन श दुशुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो दुशुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौधरी को मैज़ान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाडी दरबार जाएंगे सीम सदाडी दरबार में 64 वर्षी मोहदसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिकर्म लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है जबाब नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महा समुन सीट हलो के सामिल है और आज महा समुन मां पर्चाण में उन्हें साड़े नामांकन रहना होँगे यह जिन सभा को वह संबोधित करेंगे शाम पाज बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साधे नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है जीले के पाउनी पहुचेंगे सीम विश्टु देव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे है और उसके बाद राथ में साड़े नो बजे भी कारेक्रिम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डाहर जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल हुए तो उए दूसर डाहर आपनला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयुजन करे जाते महोगसव जारी है जिहां आज मुक्य मंत सब्दानी दर्बार बहुती महती जगा हावाय जिहां महोत्षत के आय जुन करे जाते मुख्य मंत्रि विश्ण देश साये तको सब्दानी दर्बार मा चलती महोत्षत मा पहुँची और लोगन लेमला कात कर ही महा समुद मा तको आज नामांकन रैली मा शामिल हुए आप म वाले हैं 12 बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और 3 बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाच बजे राईपूर लोटेंगे कल भी पाथ बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे राईपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोत्सों कारिकरम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है जबाज बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है तो आज मुखे मंत्री एनफ श्यडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाज बजे राइपूर लोट जाएंगे CM विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे CM शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज CM विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतरा है 3 बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे CM बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे CM सदाड़ी दर्बार में 64-वी वर्सी महोचसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हवाएं आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होतें तो उमें दूसर डहार आपनला यहूँ बतादन कि राजदानी राइपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जातें आज महा समुद मा नामांकन रैली मा आपनला बतादन की प्रदेश मा दूसर चरण के चलावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महा समुद सीथ हलो के शामिल है और आज महा समुद मा नामांकन रैली मा मुख्यमंतरी विश्ण देवसाय शामिल होगी बारा बजे महा समुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोड़े पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी बारा बज़े महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि साड़ह बारा बज़े नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहाँ से कैंडिडेट है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मेंदान उता रहा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे, कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के साड़ी दरबार जाएंगे सीयम साडारी दरबार में 64 वर्षी महुत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अज लोगन ले मलकात करें महासमुद में तको आज नामांकन रेडी माशामिल हुई आप मेले बतादन की प्रदेश माँ दूसर चरण के चनावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्य मंत्री विश्चु दिर्साय शामिल होंगी तो आज मुख्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्चु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्चु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतरा है 3 बजे बिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सीम सदाड़ी दरबार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जिला के दवरा करी हैं आप में बतादन कि महा समुद मा एक डहार आपनला यह हूँ बतादन कि राजदानी रायपूर के सदानी दरबार मा आईजन करे जाते महोटसों जारी है आज मुखे मंत्री विश्छुदेव साहे पहुची सबदानी दरबार मा आज महोटसों मा पहुची आज लोगन ले मलकात कर ही महा समुद मा तको आज ओमन नामांकन रेली मा शामिल हूँ मुख्यमंत्री विश्ण देवसायर शामिल हुई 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 विश्ण देवसायर शामिल हुई मुख्यमंत्री विश्ण देवसायर शामिल हुई बारा बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो धत साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाड़ी दर्बार जाएंगे सियम सदाड़ी दर्बार में 64 वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यानि साड़े नामांकन में उन्हें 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 साड़े नामांकन में शाम पाज बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साधे नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहतसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से केंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतरा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं द addresses बार मां आयूंज़न करे जाते हैं नामांकन डेली मा मुख्यमंत्री विश्ण देवसाय शामिल होंगे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सियम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहत्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीयम बिश्टु देवसाय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उता रहा है 3 बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उहें दूसर जहार आपनला यहू बतादन कि राजणानी राइपूर के सदाडानी दर्बार मा आयुजन करे जाते महोटसों जारी है आज मुखै मंध्री विश्णदेव साय पहुची सदाडनी दर्बार मा बहुती महती जगा हुआ हुए अज महा समुद मा शामिल हो ही मुख्य मंत्री विश्ण देव साय शामिल होंगे दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मेंधान उतारा है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उहें दूसर डहार आपनल यहू बतादन कि राजदानी राइपुर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोट सफ जारी है जिहां आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय तको सब्दानी दर्बार मा चलती महोट सब्दार मा पहुची आपनल बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चनाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिमा महासमुद सीथ खलो के शामिल है आज महासमुद मा नामांकन देश साय शामिल होगी बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे जो भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुक्य मंतरी इन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्णु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के श्रदारी दरबार जाएंगे सीएम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी बारा बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से केंडिडे साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीएम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नोव बजे रायपूर के सदाड़ी दर्बार जाएंगे सीएम सदाड़ी दर्बार में 64 वी वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं सब्दानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते हैं आज महासमुद मा नामांकन डेली मा मुख्यमंत्री विश्ण देवसाय शामिल होई तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ण देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्ण देवसाय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतारा है 3 बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वी वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुन उमन पहुची नामांकन रैली मा उमन शामिल हुए एक संगे रायपूर के सदानी दर्बार मा घलो के उमन पहुची उपरात्मा करी सदानी दर्बार मा महुतसों के आयजन करे जाते हैं उमन शामिल हुए ता आज दू जिला के दौरा करी हैं आप मला बतादन कि महासमुद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली मा उमन शामिल हूते तो उहें दूसर डहार आप मला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सद्धानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोग सब जारी है जीहां आज मुख्य मंत्री विश्वदेव साय पहूची सद्धानी दर्बार मा नामांकन रैली मा आप मला बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्य मंत्री विश्वदेव साय शामिल होगी तो आज मुख्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्वदेव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्वदेव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंजान उतरा है तीन बजे बिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दरबार जाएंगे सीम सदाडी दरबार में 64 वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है जबाब नामांकन प्रक्रिया जारी है जिमा महासमुन सीट हलो के शामिल है और आज महासमुन मा नामांकन रैली मा मुख्यमंत्री विश्ट्ट दिवसायर शामिल होई शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीट हैं तो शुदारी दरपार में 64 वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे इस बार बीविजेपी ने साहू कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मैधान उतर आये तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीएम बिशुदे उसायर पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सीएम साड़ी दरबार में 64 वी वरसी मोहतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाल रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं यानि साम पाँच बजे रायपूर लोट जाएंगे सीम विश्टुदेव साय और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टुदेव साय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे, कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाड़ी दर्बार जाएंगे सीयम सदाड़ी दर्बार में 64 वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है चाम पाच बजे राइपूर लोड जाएंगे सियम विश्णु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सियम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सियम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाई इगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार में उन्हें शामिल होना है यानी साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नौ बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हैड होते हैं आज दूजिला के दौरा करी हैं आप में बतादन कि महा समुद मा एक डहार नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उए दूसर डहार आप में यह हूँ बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दरबार मा आयोजन करी जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ट्र देव साहे पहुची सब्दानी दरबार मा आप में बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है आज मुख्य मंत्री विश्ट्र देव साहे पहुची सब्दानी दरबार मा आप में बतादन कि प्रक्रिया जिन सभा को संबोधित करेंगे शाम पाज बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ट्र देव साहे और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्ट्र देव साहे दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साहू के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साहू कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैज़दान उता रहा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे राएपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे राएपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीम साड़ी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारेक्रम में उनहें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है पांच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैंजान उतरा है 3 बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दरबार जाएंगे सीम सदाडी दरबार में 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दूजिला के दौरा करी है आप में बतादन कि महा समुध मा एक डहार जीहां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उए दूसर डहार आपनला यहू बतादन कि राज़्दानी रायपूर के सदाडानी दरबार मा आईजन करे जाते हैं प्रुदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नावांकन प्रक्रिया जारी है मुख्यमंत्री विश्ण देव साय शामिल होगी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 विश्ण देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पात बजे रैपुर लोटेंगे कल भी पात बज़ लोटे थी और रात शाँड़ेनके राएपुर के शडाड़ी दरबार जाएँगे सीयम साड़ी दरबार में 64 वी वरसी महोत्सों कारकरम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं चाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहत्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मेंदान उता रहा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बज़ राएपूर लोटेंगे कल भी पाँच बज़ लोटे थे और रात साधे नो बज़े राएपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे साधाडी दरबार में 64 वरसी महोतसों कारेकरम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है आज जबाबार नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महा समुड सीट फेलो के सामिल है और आज महा समुड मां नामांकन में साय शामिल होंगे तो शुदारे दरपार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मैंदान उतराये आज रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उहें दूसर जहार आपनला यह हूँ बतादन कि राज़दानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोग सब जारी है जिहां आज मुखे मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सब्दानी दर्बार मा चलती महोग सब पहुची आपनला बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिमा महासमुद सीथ हलो के शामिल है आज महासमुद मा नामांकन रेली मा मुखे मंत्री विश्ण देव साहे शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे बाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचरेंगे सीएम तो आज मुखे मंत्री इन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के श्रदारी दरबार जाएंगे स श्रदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मेंदान उतार आए तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीएम बिश्टु देवसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे, कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीएम साड़े दर्बार में 64 वर्सी मोहतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नौ बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं साड़े नामांकन में उन्हें शामिल होते तो उन्हें दूसर जहार आपनला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मां आयोजन करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देश साए पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती महूच्य मा पहुची यहां लोगन ले मलकात कर ही महासमुद मा तको आज उन्हें नामांकन रेली मां शामिल हो ही आज महासमुद मा नामांकन रेली मा मुख्य मंत्री विश्ण दिवसाय साइश शामिल हो ही अर्प आज मुख्य मंत्री विश्ण देश साबने वाले हैं तो आज मुख्य मंत्री एनफ च्रेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साधे नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दौरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दौरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतरा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पवनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पवनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीयम साड़ी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज सब्दानि दर्भार बहुती स्थाल है आपले बता दन की प्रडेश मा दु götन के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्यमंतरी विश्ण दिर साय शामिल होगी बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्यमंतरी एन शुदारी दर्बार जाएंगे सीएम तो शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मेंज़ान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीएम सदाडी दर्बार में 64 वर्षी मोहतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है culp प्रत्याशी गुरुप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाइगर जिले के पौनी पोंचनें गेCM तो आज मुक्यामन्तरी एन शेद्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोड जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीएम, साड़ी दर्बार में 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है, यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है, और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी का सब्धानी दर्बार मां घलो के उमन करे जाते हैं उमन शामिल हुई सब्धानी दर्बार मां चलती महुत्या मा पहुची यहां लोगन ले मलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम तो आज मुख्यमंतरी एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सियम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सियम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे कंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मेंदान उतार आएं तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम विश्टु देवसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाड़ी दरबार जाएंगे सियम सदाड़ी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है जबा बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जह मां महासमुन सीध हलो के शामिल है आज महासमुन मा नामांकन रैली मा बजे विश्टिदिर साये शामिल हो ही तो आज मुक्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहद्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतरा है 3 बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दरबार जाएंगे सीम सदाडी दरबार में 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जिला के दवरा करी है आप मला बतादन कि महा समुद मा एक डहार आपनला यह हूँ बतादन कि राजदानी रायपूर के सदानी दरबार मा आयुजन करी जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सदानी दरबार महोती महती जगा हावाय है आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सदानी दरबार महोती महती जगा हूँ आप मला बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नावांकन प्रक्रिया जारी है आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सदानी दरबार महोती जगा हूँ आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ण देव साहे और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहत्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्ण देव साहे दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दथ साहू के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साहू कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को बैज़ान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं जवाब किसी स्टेट के हैं जवाब किसी स्टेट के बाद रात में साड़े नो बजे नो बजे आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नो बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में चौसटवी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंजान उतरा है 3 बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सियम साड़ी दरबार में 64 वी वर्सी महुत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दूजिला के दौरा करी हैं आप मला बतादन कि महासमुद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उए दूसर डहार आप मला यह हूँ बतादन कि राजणानी रायपूर के सब्धानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोग सब जारी है जीहां आज इस दर्बार मा आप मला बतादन के प्रणेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जीहां महासमुद मा नमांकन रैली मा मुख्यमंत्री विश्षो दिरसाय शामिल हों ही बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बज़े बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करे जाएंगे शाम 5 बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात 9 बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहत्साम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूपकुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूपकुमारी चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुखे मंठरी Christmas देव साय पाउची संब्दानी दर्बार बहुती महती जगा हावाय जिए फितिस्थल हावाय जी हां महोत्सोथ के आयजन करे जाते है आज बढ़ ले ध्रद्धालो है जुर्यात है जे मां महासमुन सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुन मां नामांकन रैली मां मुख्यमंतरी विश्टिंदिर साय शामिल होगी तो आज मुख्यमंतरी एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे रायपूर लोट जाएंगे सीएम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे रायपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीएम तो शुदारी दरबार में चौसटवी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतरा है तीन बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं महँच शक्या फिर्च्मा पाइज जवाब किसी दुआ मनत्र में साइघ करें महासमुद्मा आज नामांकन रेडी मा शामिल हुईएं आप मेने बतादन की प्रोरदेश मां दुसर चरनके चलावबाना वांकन प्रक्रिया जारी है मुख्य मंत्री विष्ण दिर्सायर शामिल हुई 12 बजे महासमुद्ध जिले के लिए वो रवाना होंगे 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और 3 बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सियम तो आज मुख्य मंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सियम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सियम शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सियम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतारा है 3 बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानी 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9.30 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हवाई आज महा समूद मां पहुची नामांकन ड्रेली मां उमन शामिल हो एक कसंगे राइपूर के सब्दानी दर्बार मां घलो के उमन करे जाथे जिए अग इजेगा जारे मां पहुची आज मिंप्री विश्छुदेव साहई सब्दानी दर्बार बहुती महती जगा हावाय जी हाँ महुच्छा के आये जुन करे जाते हो अब देश भर ले धालू है जुरिया थे आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय तको सब्दाने दर्बार मा चलती महुच्छा मा पहुची यहाँ लोगन ले मलगात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुँई आप मलब दादन की पुर्देश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रकृया जारी है जिम मा महासमुद सीध धिलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रेली मा मुखे मंत्री विश्ण दिर साय साय शामिल हुई चाहिने वाले हैं 12 बजे महासमुद्ध जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और 3 बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्यमंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम 5 बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टुदेव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मारी चौधरी को मेंज़ान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नव बजे रायपूर के शदारी दरबार जाएंगे सीम सदारी दरबार में 64 वी वरसी महुथसों कारेकरम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं प्रदेश मा दुसर चरन के चनावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महासमुद सीट खलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्य मंत्री विश्चु दिर्साय शामिल होंगी जे मा नामांकन रैली में शामिल होंगी जो भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुक्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्णु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीएम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहद्सव में भी वो शाम समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि साढ़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमार को मैदान उतारा है तीन बजे मिलाई इगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साढ़े नो बजे रायपूर के श आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं जगा हावाय जी यहां महुत्सटे आये जन करे जाते हैं प्रोरदेश मा दूसर चरण के चुनाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिमा महासमून सीथ हलो के शामिल है आज महासमून मा नामांकन रेली मा मुख्य मंत्री विश्चुदेश साय शामिल हूई बारा बजे महासमुद्ध जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मेंज़ान उतारा है तीन बजे बिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाड़ी दर्बार जाएंगे सीयम सदाड़ी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है चनावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महासमूद सीट हलो के शामिल है और आज महासमूद मा नामांकन रेली मा मुखे मंतरी विश्चन दिरसाय शामिल होगे तो आज मुखे मंतरी एन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाँच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंजान उतरा है तीन बजे बिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं सब्दानी दर्बार बहुती जगा हावाए उती तिस्थल हावाए जिहां महुत सफ्या आयजन करे जाते हैं अज मुखे मंत्री विश्ण देव साए तको सब्दानी दर्बार मा चलती महुत समा पहुची अब न्यूपय शोई दर्बार महँना प्रगार में विश्ण देव साए टाओ्वार सब्साइर्यक… वहरा दर्बार बज़े मोहा समुद्ध जिले के लिए वह रावाना होंगे सारे बार् departments नामांकन रेली में शामिर होंगे बाश्पा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री इन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़दान उतारा है 3 बजे बिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हुएं आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उहें दूसर डहार आपनल यहू बतादन कि राजणानी रायपूर के सदाड़ानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोटसों जारी है आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय पहुची सदाड़ानी दर्बार महोटी महती जगा हावाय उती तिस्थल हावाय जिहां महोटसों करे जाते महोटसों जारी है जिमा महा समुद मा नामांकन रैली मा शामिल होई मुखे मंत्री विश्ण देश साय शामिल होई 12 बजे महा समुद जिले के लिए वो रावाना होंगे 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और 3 बजे विलाई गर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामर दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है 3 बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सियम सदाड़ी दर्बार में 64 वी वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9.30 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हवाई आज महा समुन उमन पहुची नामांकन रैली मा उमन शामिल हो ही करसंगे राइपूर के सब्दानी दर्बार मा घलो के उमन पहुची उपरात्ना करी सब्दानी दर्बार मा महुत्सों के आयजन करे जाते हैं उमन शामिल हो ही ता आज दू जिला के दौरा करी है करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय तको सदाने दर्बार मा चलती महुच्य मा पहुची आज लोगन ले मलगात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई आप मलबतादन की प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रि जारी है जिमा महासमुद सीथ हलो के शामिल है आज महासमुद मा नामांकन रेली मा मुख्य मंत्री विश्ण दिरसाय शामिल हुई तो आज मुख्य मंत्री एन श्रेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम 5 बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ण देवसाय और रात 9 बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्ण देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतार आए तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुख्य मंत्री विशुदेव साय पाउची सब्दानी दर्बार बहूती महती जगा हावाए उती तिस्थल हावाए जी हां महूत्स के आयज़न करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय तको सद्धाने दर्बार मा चलती महूत से मा पहुची आज लोगन ने मलकात कर ही महासमुद मा तको आज नामांकन रैली मा शामिल हुई प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पा 36 गर्ण में आज सीम बिश्टुदेव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साओ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौ सदानी दर्बार में 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं महोत्सों के आयजन करे जाते हैं महोत्सों करे जाते हैं आज मोख्य मंत्रि विष्णदेव साहे पहुंची सब्दानी दर्बार में चलती महोत्से मह पहुंची प्रदेश मां दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिए मां महासमुद मां नामांकन रेली मां मुख्य मंत्री विश्ण दिर्सायर शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे जो भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सियम तो आज मुख्य मंत्री आज सियम विश्टु देव साए दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी बारा बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरोधत साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ पॉनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पॉनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शदाडी दरबार जाएंगे सीम साडाडी दरबार में 64 66 वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाल रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दूजिला के दवरा करी हैं आप मला पतादन कि महा समुद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उन्हें दूसर डहार आप मला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दरबार मा आयोजन करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय पहुची सब्दानी दरबार मा पहुची सब्दानी दरबार मा नामांकन रैली मा उन्हें आप मला पतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी हैं मा महासमुद सीट हलो के शामिल है आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्य मंत्री विश्ण देव साय शामिल हूँए जाएंगे सीम विश्टुदेव साय और रात साढ़े नौ बजए राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टुदेव साय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जीले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतारा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज मुखे मंत्री विश्ण देश साई पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती महोच समा पहुची आज लोगन ले मलकात करही महा समुद में तको आज उमन नामांकन रेडी मां शामिल हुई आज माल बतादन की प्रदेश मा दूसर चरन के चलावर नामांकन प्रक्रिया जारी हे अज माह समुद मां नामांकन रेली मां मुखिय मंत्री विश्ण दिवसाय शामिल हुई आज मुख्य मंत्री एन शेडूर आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाँच बजे राइपूर लोड जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीयम साड़ी दर्बार में 64 वी वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं प्रोरदेश मां दुसर चरन के चलाव बर नावांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंतरी विश्ण दिवसाय शामिल होंगी जे मां नामांकन रैली में शामिल होंगी भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंतरी एन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में को संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के श्रदारी दर्बार जाएंगे सीम तो श्रदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वी वर्सी मोहत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानी साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुख्य मंध्री विष्णु देव साय पहूची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगह हावाए थी ठस्ठल हावाए जी हा महूचस के आये जोन करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय तको सद्धाने दर्बार मा चलती महुत्सा मा पहुची यहां लोगन ने मुलकात करी महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन श दुशुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो दुशुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे दत साउ के किलाब चौना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौधरी को मैज़ान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सीम सदाड़ी दरबार में 64 वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यानि में शुनावी जन सभा को संबोदित करेंगे शाम 5 बजे राइपूर लोट जाएंगे C.M. विश्टु देवसाय और रात 9 बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे C.M. शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज C.M. विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़दान उतारा है 3.00 बजे बिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे C.M. आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आपना यह बता दन कि राजदानी रायपूर के संदानी दर्बार मा आयुजन करे जाते महोटसब जारी है ज HOWओ आज मुखे मंत्री विश्चु देश साय तको संदानी दर्बार मा चलती महोटसब पहुची अब आज बारा बजे महा समुद्ध जिले के लिए वो रवाना होंगे सारे बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाश्पा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्य मंत्री इन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोड जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है 3 बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सियम साडाड़ी दरबार में 64 वी वर्सी महुत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दूजिला के दौरा करी हैं आप मला बतादन कि महासमुद मा एक डाहर जीहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उमें दूसर डाहर आप मला यहू बतादन कि राज़नी रायपूर के सब्धाने दर्बार मा आयोजन करे जाते महुत सफ जारी है जीहां आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय तको सब्धाने दर्बार मा चलती महुत समा पहुची और यहां लोगन ले मलाकात करहीं महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रैली मा शामिल हो ही आप मला बतादन कि प्रुरदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है ज भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचरेंगे सीम तो आज हमके मंत्री एन श्रेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करें शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार शदानी दर्बार में 64 वर सी महौत सों कारिकरम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें शामिल रहना है और उसके बाद रात में 29.00 बजे भी कारिकरम लगा справा है महोट्सव के आयजन करे जाते, जी हा, उमन शामिल हुई ता आज दू जिला के दोरा करें आप बातादन कि महा समुध मा एक डहार जी हा नामांगकर रैली मा उमन शामिल हुथे तो वहें दूसर डहार आप बातादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयज प्रदेश मां दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महा समुन सीथ हलो के शामिल है और आज महा समुन मां नामांकन प्रक्रिया जारी है और तीन बजे विलाईगर जीले के पाउनी पोचरिंगे सेम तो आज मुहा मंत्री एनफ शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीएम तो शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैंजान उतरा है 3 बजे बिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पहुचेंगे जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वी वरसी महोटसों कारिक्रम में हेड होते हैं महोटसों के आए जुरिया थे और आज मुखे मंत्री विश्ण देव साय तको सदाडाने दर्बार में चलती महोटसों मा पहुची और लोगन ने मलकात कर ही महासमुद में तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे बाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दौरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दौरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो धत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपुर लोटेंगे, कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साढ़े नोव बजे रायपुर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सीयम सादाड़ी दरबार में 64 विरसी 1000 कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं ये चलाबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जबा महासमुद सीट हलो के शामिल है आज महासमुद मा नामांकन रेली मा मुख्यमंतरी विश्ण दिरसाये शामिल होगी नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाई गड़ जिले के पाउनी पोचेंगे सेउ हैं आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे CM विश्टु देव साय और रात साधे नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे CM तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे इस बार बीजेपी ने साहू कंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मैंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे CM बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे CM अज जब्हाब किसी स्टेट के हेड होते है अलगलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल हुए तो उमें दूसर डहार आपनल यहू बतादन कि राजणानी राइपूर के सब्दानी दर्बार मा आयुजन करे जाते महुद सब्दानी जारी है जिहां आज मु आज महा समुद मा नामांकन रैली मा मुखे मंत्री विश्ण देर साय शामिल हुए बारा बजे महा समुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे जो भाशपा प्रत्याशी ब्रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंत् चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल हों महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामर दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमा जाएंगे सीम सदानी दर्बार में 64 वी वरसी महोत सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9.30 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जिला के दवरा कर करी है आप मला बतादन कि महा समूध मा एक डाहर आप अपनला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मां आई जबार आज जरियाथे आज मुखे मंत्री विश्ण देव साय तको सब्दाने दर्बार मा चलती महुत्य मा पहुची आज लोगन ले मलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन श्रेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैंदान उता रहा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे राएपूर लोटेंगे, कल भी 5 बजे लोटे थे और रात शाधे-णौबजे राएपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीयम शाधाणी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारकरम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है एक चनाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जबा महासमुण सीट हलो के शामिल है और आज महासमुण में नामांकन रैली में मुक्य मंत्री विश्टू दिरसाय शामिल हो ही तो आज मुखे मंत्री एनो शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाँच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंजान उतरा है तीन बजे बिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शदाडी दरबार जाएंगे सीयम सदाडी दरबार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अज लोगन ले मलाकात करी महासमुदमा तक आज उमन ना मंकन रेडी मा शामिल हुई आप मलें बतादन की प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर ना मंकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्चु दिर्सायर शामिल होगी जे मां नामांकन रैली में शामिल होगी बाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में शुदारे दरपार में 64-वी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मैंदान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दरबार जाएंगे सीम सदाडी दरबार में 64 वरसी मोहोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नमांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 16.9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल हुए तो उहें दूसर डहार आपनल यहू बतादन कि राजणानी राइपूर के सब्दानी दर्बार मा आयुजन करे जाते महोग सव जारी है जिहां आज मुक्य मंत् सब्दानी दर्बार बहुती महती जगह हावाय को ती टिस्थल हावय जी आं महोच्स के आयो जुन करे जाते मुद्रेश भर ले धालूह जुरियात आज मुक्य मंत्री विश्णदेश साय तको सब्दानी दर्बार मा चलती महोच्स मा पहुँची आज लोगन ने मलाकात कर आज वाले हैं बारा बजे महासमुद्ध जिले के लिए वो रवाना होंगे सारे बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाषपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णुदेव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णुदेव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है 3 बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम वृषदय उसाय पहुनी में चुनावी जनसर्बा को संबोजित करेंगे शामको पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और साधे 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगbak सियम सदाड़ी दरबार में 64-वी वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9.30 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जिला के दवरा करी हैं आप में बतादन कि महासमुद मा एक डाहर जीहां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उए दूसर डाहर आप में यहीं बतादन कि राज़्दानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते हैं महासमुद मा नामांकन रैली मा आप में बतादन कि प्रुरदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्यमंतरी विश्चु दिरसाय शामिल होगी तो आज मुख्यमंतरी एन श्रेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैंजदान उतारा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साले नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आपनले यह बतादन कि राजदानी रायपुर के सब्दानी दर्बार मां आयोजन करे जाते महोट सब जारी है आज मुक्य मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती महोट समा पहुची यहां लोगनले मलकात करही महासमुद में तको आज मन्य नामा अंकन रैली मा शामिल हुई तो आज महासमुद में नामांकन रैली में मुख्यमंत्री विष्ण दिरसाय शामिल हुई बारा बजे महासमुध जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साई और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साई दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहाँ से कैंडिडेट है तामरो दत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैज़ान उतारा है तीन बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे राएपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साढ़े नौ बजे राएपूर के सदाड़ी दरबार जाएंगे सीयम सदाड़ी दरबार में 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है आज बारा बजे महासमुद्ध जिले के लिए वो रवाना होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को बैदान उतारा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाल रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देश साय पहुची सब्दानी दर्बार में चलती महुच्य मा पहुची यहां लोगन ले मलकात करही महा समुद में तको आज उमन नामांकन रेडी मा शामिल हुई आज मुख्य मंत्री विश्ण देश मा दूसर चलन के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिए मा महा समुद सीथ हलो के शामिल है और आज महा समुद मा नामांकन रेली मा मुख्य मंत्री विश्ण देश साय शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात 9.30 बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64.00 विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12.00 महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं सब्दानी दर्बार मां आयोजन करे जाते हैं मंखे मंतर् विश्श्चुदेश साय तको सब्दानी दर्बार मां चलती महोट्स अ पहुंची है आप मालONG समुद में तको आज जोन मन नमांकन रेडि मा शामिल हूँ हैं तादन की प्रदेश मां दूसर चरण के चनाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिर साय शामिल होंगी शाम प्रत्याशी बरूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे साड़े दरपार में 64-वी वर्षी मोहत्सव में भी वो शामिल होंगे बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मेंदान उतराये तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शदाडी दरबार जाएंगे सीम सदाडी दरबार में 64-वी वर्षी मोहत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नौ बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं प्रुड़े नामांकन रेली मां शामिल होते तो उसे दूसर जहार आपनल यह उपतादन कि राज़्डानी रायपूर के सब्दानी दरबार मां आयोजन करे जाते महोत्स जारी है आज मुख्य मंत्री विश्ण देश साए पहुची सब्दानी दरबार मां चलती महोत्स मा पहुची और लोगन ले मुलकात करी महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मां शामिल होते है बतादन की प्रुरदेश मा दूसर चलन के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिमा महासमुद सीथ हलो के शामिल है आज महासमुद मा नामांकन रेली मां मुख्य मंत्री विश्ण देश साए शामिल होंगे बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्य मंत्री आज सीएम विश्टु देवसाय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी बारा बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौधरी को मैंदान उता रहा है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज मुक्य मंत्री विश्ण देव साई पहुची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगह हवाए उती ठीत स्थल हवाए जी हां महुच सथ आजवाज करे जातों तो डेश भर ले रदालू है जृट्वाण है जुरिया थे जे मा महासमुन सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुन मा नामांकन रैली मा मुख्यमंतरी विश्चु दिर साय शामिल होगी बारा बजे महासमुन जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंतरी एन दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहद्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैंजान उतरा है 3 बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दरबार जाएंगे सीम सदाडी दरबार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अज दूजिला के दौरा करी है आप मला बतादन कि महा समुद मा एक डाहर नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उम्हें दूसर डाहर आपनला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सदानी दरबार मा आयोजन करे जाते महोटसों जारी है आज मुखे मंत्री विश्ण देश साहे पहुची सब्दानी दरबार बहुती महती जगा हावाय ती तिस्थल हावाय जी हां महोटसों करे जाते महां बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महा समुद सीथ खलो के शामिल है आज महा समुद मा नामांकन रैली में मुखे मंत्री विश्ण देव साहे शामिल होई है और तीन बजे बिलाईगर जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन श्रेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा क वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ण देव साहे और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साहे दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो धत साहू के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साहू कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वी वरसी महोत सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानी 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े 9 बजे भी कारिकरम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं महोत सोफ के आयजन करे जाते हैं उन्हें शामिल हो ही ता आज दू जिला के दवरा करी हैं आप मला बतादन कि महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उन्हें दूसर डहार आप मला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सदानी आईजन करे जाते महुत सब जारी है आज मुखे मंत्र विशुत देश साय टको सद्दाने दर्बार मा चलाती महों पहुची यहाँ लोगन ले मुलकात करही आज बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्य मंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साए और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साए दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरोदच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है 3 बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सियम साड़ी दरबार में 64 वी वर्सी महुत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डाहर जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल हुए तो उहें दूसर डाहर आपनल यह हुँ बतादन कि राजणानी राइपूर के सब्दानी दर्बार मा आयुजन करे जाते महोग सफ जारी है जिहां आज मुक् आज महा समुद मा नामांकन रैली मा आज महा समुद मा नामांकन रैली मा मुक्य मंत्री विश्ण देव साय शामिल हुए बारा बजे महा समुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचरेंगे सीम तो आज मुक्य मंत्री ए दारे दरपार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मेंदान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदेव साय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाड़ी दरबार जाएंगे सीम सदाड़ी दरबार में 64-वी वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डाहर जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल हुए तो उहें दूसर डाहर आपनला यहुँ बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयुजन करे जाते महोकसव जारी है जिहां आज मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय पहुची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगा हावाय उती तिस्थल हावाय जिहां महोत्स के आयुजन करे जाते मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय तको सब्दानी दर्बार मा चलती महोत्स मा पहुची आज लोगन ले मलकात कर ही महा सम नामांकन रैली में मुख्यमंत्री विश्ण देव साय शामिल होगी राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहत्साव में भी वो शामिल होगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैज़ान उतारा है तीन बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाड़ी दरबार जाएंगे सियम सदाड़ी दरबार में 64 वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है आज बारा बजे महांसमुद्ध जिले के लिए वो रवाना होंगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पौणी पोचेंगे आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाज बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतारा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देश साहे पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती महोच्य मा पहुची आप में बतादन की पुरदेश माँ दूसर चरंगे चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुन सीध हलो के शामिल है आज महासमुन मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिरसाय शामिल हुई देखने वाले हैं 12 बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे सारे 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और 3 बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैज़ान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यानि साड़े नामांकन में उन्हें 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 साड़े नामांकन में शाम पाज बजे राइपूर लोड जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतरा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिकर्म लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आपनला यह हूँ बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मां आयोजन करे जाते महोट सब जारी है आज मुखे मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती महोट समा पहुची आज मुखे मंत्री विश्ण देव साहे शामिल हूँ बारा बज़े महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बज़े नामांकन रेली में शामिल होंगे बाश्पा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बज़े बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बज़े राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बज़े राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बज़े महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बज़े नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़दान उतार आए तीन बज़े मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बज़े रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बज़े लोटे थे और रात साड़े नो बज़े रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बज़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साले नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं होते हैं देश भर ले भाद के चलाओं बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्चु दिर साय शामिल होगी जे मां नामांकन रैली में शामिल होगी शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहद्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतरा है 3 बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दरबार जाएंगे सीम सदाडी दरबार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दूज़ दिला के दवरा करी हैं आप मनला बतादन कि महा समुद मा एक डाहर जी हां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उसे दाहर आपनला यहू बतादन कि राज़्दानी राइपूर के सदानी दरबार मा आयूज़न करे जाते आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सदानी दरबार मा उन्हें शामिल होते हैं आप मला बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है ज़िए मा महा समुन सीथ हलो के शामिल है आज महा समुन मा नामांकन रेली मा मुख्य मंत्री विश्ण देव साहे शामिल हो ही तो आज मुख्य मंत्री एन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएं विश्ण देव साहे और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीएंगे सीएंगे में चौसटवी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएंग बिश्टु देव साहे दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साहू के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साहू कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतारा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साले नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आपनले यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते हैं आज मुखे मंत्री विश्ण देश साहे पहुची सब्दानी दर्बार मा चलती महोट समा पहुची आज मुखे मंत्री विश्ण देश साहे बारा बज़े महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे सारे बारा बज़े नामांकन रेली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बज़े बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री इन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बज़े राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साड़े नौ बज़े राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बज़े महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बज़े नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहाँ से केंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है 3 बज़े मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम विशुदे उसाय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाथ बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाथ बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सियम साडाड़ी दरबार में 64 वी वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दूजिला के दौरा करी हैं आप मला बतादन कि महासमुद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली मा उमन शामिल होते तो उए दूसर डहार आप मला यह हूँ बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोगसफ जारी है जीहां आज अब दर्बार मा चलती महोट से मा पहुची अओ यहां लोगन ले मलाकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रैली मा शामिल हो ही आप मला बतादन कि प्रुरदेश मा दुसर चरण के चलावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है आज महासमुद मा नामांकन डेली में मुख्यमंत्री विश्ण देव साय शामिल होंगे आज महासमुद मा नामांकन डेली में शामिल होंगे रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैंदान उतार आया 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बज़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाल रात में साड़े नो बज़े भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुख्य मंत्री विश्ण देव साय पहुची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगा हावाय उती तिस्थल हावाय जी हां महोत्सों के आयजन करे जाते हो तो देश भर ले रंधालों है जुरिया थे आओ आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय तको सब्दानी दर्बार म और तीन बजए बदना चलती महोट से मा पहुची ओपeyeर आज दोगां यहां लोगल नमलकात कर ही महासमुद में तको आज उम्हननन नामांकरव एडि मा शामिल हुई आप में बतादन की प्रदेश मा दुसरग चरण के चलाव भर नामांकरव प्रकरिया जारी हे जे मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रेली मा मुख्यमंत्री विश्चु दिर्साये शामिल होंगी बारा बजे महासमुध जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैंदान उतारा है तीन बजे बिलाई गर जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाड़ी दरबार जाएंगे सियम सदाड़ी दरबार में 64 वरसी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज मुख्य मंत्री विष्ण देव साए पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती महुच्छा मा पहुची आउ यहाँ आज मुख्य मंत्री विष्ण देव साए शामिल हुची साड़े बारा बजे महासमुद्ध जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे भाश्पा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाई गर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन शेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाज बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे इस बार बी बीजेपी ने साहू कंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मेंदान उतार आये तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शादाडी दर्बार जाएंगे सीम सादाडी दर्बार में 64 वी वरसी मोहतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाल रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं चलाबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिवा माहा समुद सीट हलो के शामिल है और आज माहा समुद मा नामांकन रेली मा मुख्यमंतरी विष्टु दिरसायर शामिल होगी आज मुख्यमंतरी एन श्रेडिूल आपको बता रहे हैं नहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम 5 बजे राइपूर लोट जाएंगे CM विश्टु देव साय और रात 9 बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे CM तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसव में भी शामिल होंगे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे CM विश्टु देव साय पाउनी में चुनावी जन सभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे राइपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे राइपूर के शदारी दर्बार जाएंगे CM सदारी दर्बार में 64 वी वर्सी महुत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं तो आज दूजिला के दौरा करी है आपमाला पतादन कि महासमुद मा एक डहार जीहां नामांकन रैली मावमन शामिल होते तो उहें दूसर डहार आपमला यहू बतादन कि राज़नी राइपूर के सब्धानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोग सब जारी है जीहां आज मु आपमाला पतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्यमंतरी विश्ण दिरसाय शामिल हो ही शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जीले के पाउनी पोचरेंगे सीम तो आज मुख्यमंतरी एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय पाहुची सब्दानी दर्बार में चुनाटी महुची जगाँ हावाय ती तिस्फ़ल हावाय जीहां महुच्चा के आई ज़ोन करे जात है आज मुखे मंत्री विश्ण देर साय तको सद्धाने दर्बार मा चलती महुच्य मा पहुची और लोगन ने मुलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई आज महासमुद मा नामांकन रेली मा मुखे मंत्री विश्ण देर साय शामिल हुई तो आज मुखे मंत्री विश्ण देर साय तको आज मुखे मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ण देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में चौसटवी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्ण देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुन लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतरा है 3 बजे बिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सियम सदाडी दर्बार में 64 वी वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलक जिला के उमन्हें दौरा करत हुएं आज महा समुद मा एक डाहर जिहां नामांकन रेली मा उमन्हें शामिल होते तो उन्हें दूसर डाहर आपनला यहूँ बतादन कि राजडानी राइपूर के सदानी दर्बार मा आयोजन करे जाते आज महा समुद मा नामांकन रेली मा आपनला बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चनावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिमा महा समुद मा नामांकन रेली मा मुख्यमंत्री विश्ण देव सायर शामिर होई तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ण देव सायर और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्ण देव सायर दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को बैदान उतारा है तीन बजे मिलाई गढ़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम मिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात 9.30 बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सी-म सदाड़ी दर्बार में 64-ी वरसी महुत्सों कारिकरम में उनें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उनें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9.30 बजे भी कारिकरम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय पहुची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगा हावाए उती तिस्थल हावाए जी हां महुत्स के आये जुन करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय तको सब्दाने दर्बार मा चलती महुच्छा मा पहुची यहां लोगन ने मुलकात करहीं महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन शेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पा 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से केंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैधान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे राय नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अज मुख्य मंत्री विश्ँदेव साय पहुंची सब्दानी दरबार बहुती जगहा हावा है जिहां महुच सत्याइज़ करेंगे जाथे तोனा बसómoरे भी पांच बजे रह दालों हिए जिरियात थे ऐव महासमुद सीट हेलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्यमंत्री विश्ण दिर साय शामिल हुँ ही तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ण देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उता रहा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं सब्दान दर्बार मां आयोजन करे जाते हैं आज महासमुन सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुन मा नामांकन रैली मा मुख्यमंत्री विश्चु दिरसाय शामिल होगी तो आज मुख्यमंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्चु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहद्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्चु देव साय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैंदान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे राएपुर लोटेंगे, कल भी पांच बजे लोटे थे और राच साधे नौ बजे राएपुर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दरबार में 64 वरसी मोहुतसों कारिकरम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है चिनाव बार नामांकन प्रक्रियाँ जारी है जिक कारिया है जाँ मही वारा समुन सीद हलो के शामिल है और आज मही बजे महा समुन भ्रेक्रम विश्ण दिव्शाय शामील होई लो रहना होंगे जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साधे नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दौरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दौरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अचैनलों अचैनलों आज बीदरी नो 생각ने मोटे झेल होते हैं विअनों प्रोण परदेश मां दूसर केुट्व बनाव मांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रेली मा मुख्यमंत्री विश्ण दिर्साय शामिल होगी बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन श दुश्रदारी दर्बार जाएंगे सीम तो दुश्रदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौधरी को मैज़ान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं प्रण के हाँक बाद लूटे जनसत्ता है करें बाद को आज परन देश मा दूसर चरन के चलाओ बनां़ए नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीट खलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्य मंत्री विश्चु दिर्साय शामिल होगी जे मां नामांकन रैली में शामिल होगी बाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में को संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीविजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुखे मंत्री विश्ँदेव साय पाहुची सब्दानी दर्बार बहूती में ती जगह हावाय ती तेस्थल हावाय जी हां महुचसत के आयजन करे जाथे आज मुखे मंत्री विश्ण देव साय तको सब्दाने दर्बार मा चलती महुचा मा पहुची और लोगन ले मलगात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैंदान उता रहा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाड़ी दर्बार जाएंगे सीयम सदाड़ी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जब आप किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं आज बारा बजे नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं आज बारा बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे आज बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं आज बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं आज बाब किसी स्टेट के हैड होते हैं आज बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं बारा बजे महा समुन जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री इन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मारी चौदरी को मेंदान उता रहा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे राएपुर लोटेंगे, कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे राएपुर के सदाड़ी दर्बार जाएंगे सीयम सदाड़ी दर्बार में 64 वरसी महुचसों कारेक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यानि साड़े नामांकन में उन्हें बाद रहना है पांच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंजान उतरा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हैड होते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देश साय पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती महुच्य मा पहुची आज लोगन ले मलकात करहीं महा समुद में तको आज उमन नामांकन रेडिमा शामिल हुई आज मुख्य मंत्री विश्ण देश मा दूसर चलती में चलती में तको आज बारा बजे महा समुद जिले के लिए वो रवाना होंगे सारे बारा बजे नामांकन रेलि में शामिल हुँगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेलि है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उता रहा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग-अलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुन उमन पहुंची नामांकन रैली मा उमन शामिल हुई हिए कश्टंगे राइपूर के सदानी दर्बार मा घलो के उमन पहुंची ए उपरातमा करी सदानी दर्बार मा महुत्सव के आइजन करे जाते हैं, आज के मंत्री विश्छु देर साह पहुची सदानी दर्बार बहुती महती जगा हावाय है उती तिस्थल हावाय जी हां महुत्सव के आये जुन करे जाते हैं अब देश भर ले धालू है जुरिया थे आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय तको सद्धाने दर्बार मां चलती महुत्सव मां पहुची आज लोगन ने मलकात कर ही महा समु मां नामांकन रैली मां मुखे मंत्री विश्ण देश साय शामिल होंगी तो आज मुखे मंत्री एनफ शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पांच बजे राइपूर लोट जाएंगे सिय नव बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सियम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सियम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंजान उतरा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आपनला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मां आयोजन करे जाते महोट सब जारी है आज मुखे मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती महोट समा पहुची आज मुखे मंत्री विश्ण देव साहे शामिल हुई आज बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे सारे बारा बजे नमांकन रेली में शामिल होंगे भाश्पा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नमांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतार आ है 3 बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाड़ी दर्बार जाएंगे सीम सदाड़ी दर्बार में 64 वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.12 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दूजला के दवरा करी हैं आप मनला बतादन कि महा समुद मा एक डहार जी हां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उए दूसर डहार आप मनला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करी जाते आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय पहुची सब्दानी दर्बार मा पहुची आज लोगन ने मलकात कर ही महा समुद मा तको आज उमन नामांकन रैली मा शामिल होई आप मनला बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महा समुद सीथ हलो के शामिल है और आज महा समुद मा नामांकन रैली मा मुख्य मंत्री विश्ण देव साय शामिल होई बारा बजे महा समुद जिले के लिए वो रावाना होंगे सारे बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुखे मंत्री एन शेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीएम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैधान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है चनावा बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जय मां महा समोन सीट हलो के शामिल है और आज महा समोन मां नामांकन रैली मां मुख्य मंतरी विश्ट्ण दिरसाय शामिल होई प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज हमके मंद्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाज बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से केंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज मुक्री मंध्रि विशुदेव शाय पाहूची सबधानी दर्थ भार combыт यहाँ प्रदेश मां दूसर्द चरण के चलाओ बर Concern प्रक्रिया जारी है जे मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्यमंतरी विश्चु दिवसाय शामिल होंगी बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंतरी एन श शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मेंदान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाड़ी दर्बार जाएंगे सीम सदाड़ी दर्बार में 64 वर्षी मोहतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है फिए चनावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जबा मामा अंकन स्टेट हलो के शामिल है और आज माहासमून मा नामांकन रेली मा मुखे मंतरी विश्ट्र दिर्साय शामिल होंगी यानी वाले है 12 बजे माहासमून जिले के लिए वो रवाना हूंगे साड़े बारे बज़े नामांकन रैली में शामिल होंगे जो भाजपा प्रत्याशी ब्रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीम बज़े बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बज़े राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साढ़े नौ बज़े राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बज़े महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बज़े नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतरा है तीन बज़े मिलाई गड़ जिले के पवनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पवनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बज़े रायपुर लोटेंगे कल भी पांच बज़े लोटे थे और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं प्रदेश मां दुसर चरण के चलाव भर नावांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रेली मां मुख्यमंतरी विश्चु दिरसाय शामिल होगी जाने वाले हैं बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचरेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन श्रेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैधान उता रहा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपुर लोटेंगे कल भी पांच बज़े लोटे थे और रात साडैनो बजे रायपुर के शदाडी दरबार जाएंगे सदानी दर्बार में 64 वर्सी मोहत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9.30 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल हुए तो उमें दूसर डहार आपनला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयुजन करे जाते महोगसव जारी है जिहां आज मुक्य मं मुखे मंद्री विष्ण देव साई पहुची सब्दानी दर्बार महँथी महती जगा हावय हूए ती तिस्थल हावय है जिहां महुत्स के आये जुन करे जाए तो प्रदेश भर ले रधालू है जुरिया थे आज मुखे मंत्री विश्ण देर साय तको सदाने दर्बार मा चलती महुत्स मा पहुची आज लोगन ले मलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई आप मलबतादन क में शामिल होंगे जुद भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन स 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रेली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौधरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 ब नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े 9 बजे भी कारेकरम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं कि राज़दानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय पहुची सब्दानी दर्बार मा चलती महुच्य मा पहुची और लोगन ले मलगात करहीं आज मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय पहुची और तीन बज़े बिलाईगर जिले के पाउनी पोच्रिंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्चुदेव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे इस बार बीजेपी ने साहू कंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे, कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साढ़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वर्सी मोहतसों कारिकरम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाल रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें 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 साड़े नामांकन में शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम शुदारी दरबार में 64 वी बर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंजान उतरा है तीन बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अज मुखे मंत्रि वश्ण देव साय पहुची सब्दानी दर्बार माँ चलती महोच्च समा पहुची और यहां लोगन ले मलगात कर ही महासमुद मा तको आज उमन ना मांकर रेडी मा शामिल हुई आप में बतादन की प्रुरदेश मां दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुन सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुन मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिर साय शामिल हुई शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीथ हैं तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित शाम पाज बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को बैज़ान उतारा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज मुखे मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती महुच से मह पहुची आज लोगन ने मलकात करहीं महा समुद में तको आज उमन नामांकन रेडी मां शामिल हुई आज महा समुद मां नामांकन रेडी मां मुखे मंत्री विश्ण देव साहे शामिल हुई साड़े बारे बज़े नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बज़े बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं शामिल होंगे बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बज़े रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बज़े लोटे थे और रात साड़े नौ बज़े रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बज़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज बुखे मंत्री विष्ण देव साई पहुंची सब्दानी दर्बार बहुती जगह हावाए वती तिस्थल हावाए जिहां महुत्सव क्या जुन करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देश साय तको सब्दाने दर्बार मा चलती महुत्सव मा पहुची आज लोगन ने मुलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई आप मलबतादन की प्रदेश मा दूसर चरण के च में शामिल होंगे जो भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतरा है नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज लोगन ने मलकात कर ही गहाँ आज उमने नामांकन रेली में शामिल हुई है। आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे। आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रेली में शामिल होना है। रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है। इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौधरी को मैंदान उता रहा है। बिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम, बिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे, शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे, कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाए आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुखे मंत्री विशुदेव साय पाँची सरदानी दर्बार बहूति में ती जगा हावाए उती तस्थल हावाए जी हां महुत्सव के आए जुन करे जाते हैं अब आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय तको सद्धाने दर्बार मा चलती महुत्सव मा पहुची आज लोगन ने मुलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे बाजपा प्रत्याशी ब्रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुके मंत्री एनफ के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहद्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रेली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामर दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतरा है तीन बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है जबाब को रहने हैं आज मोने बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल होगा है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुछेंगे सिए तो आज मुख्यमंत्री इनव शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम 5 बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात 9 बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूपकुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरोदत साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूपकुमारी चौदरी को मैजदान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय पाहूची सब्दानी दर्बार बहूती महती जगा हावाए उती तिस्थल हावाए जी हां महूत्स के आयजन करे जाते हैं आज मुखे मंत्री विश्ण देव साय तको सब्दाने दर्बार मा चलती महुच्छा मा पहुची यहाँ लोगन ले मलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शे दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे साउ के खिलाब चौना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मेंदान उतर आए तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे राएपुर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और राथ शाड़े नौ बजे राएपुर के शदारी दरबार जाएँगे सीम सदारी दरबार में 64-वी वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9.30 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जला के दार? बहुती जगहाँ अवै उती, तिस्थल हाँ आज भले जुरीया थे आज मोखे मंत्री विश्चुदेश साय तक सब्दाने द Orion में चलती, महोत्सा में पहुंची आज बारा बजे महासमुद्ध जिले के लिए वो रवाना होंगे सारे बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं दर्फार मां आयोजिन करे जाते हैं कर्यात जबादन के प्रॉदर देश मां दूसर्ट चनावे बना मांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्य मंत्री विश्चु दिर साय शामिल होंगे बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी ब्रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्य मुल्टरी एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे बिलाई गर्ण जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सियम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जब आप किसी स्टेट के हेड होते हैं आप में बतादन की प्रदेश मां दूसर चरण के बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं आप को बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरोदथ साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साओ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंज़ान उतारा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीम साड़ी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते है आज मुख्य मंत्री विश्वदेश साय पहुची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगह हावाय उती तिस्थल हावाय जी हां महुत सब्दानी आयजन करे जाते है अज मुख्य मंत्री विश्वदेश साय तको सब्दानी दर्बार मा चलती महुत समा पहुची यहार लोगन लेमलाकात करे ही महासमुद मां तक आज मोर्ण नामांकन रिदि मां शामिल हुजी बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सीयम 64 वर्सी महोतसों कारेकरम में उन्हें शामिल होना है यानि 12 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं दर्बार मां आयोजन करे जाते महोत सफ जारी है पहुंची और व् OA скорее रही है के सब्दाने दर्बार मां प प्रक्रिया जारी है जे मा माहासमुद सीद खलो के शामिल है आज माहासमुद मा नमांकंb रैली मा मुक्यमंत्री विश्चु दिर्सायर शामिल हूँए बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे बाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सियम तो आज मुखे मंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सियम विश्णु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सियम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहतसम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सियम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से केंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैधान उतारा है 3 बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीयम सदाड़ी दर्बार में 64 वी वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अज मुख्य मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सब्दानी दर्बार में उन्हें शामिल होते हैं आप में बतादन की प्रदेश मां दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है ज़े मां महासमुद सीट हेलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन प्रक्रिया मां मुख्य मंत्री विश्ण देव साहे शामिल होगी तो आज मुख्य मंत्री एन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्ण देव साहे और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीएम तो शुदारी दरबार में चौसटवी वर्षी मोहत्सम में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम विश्ण देव साहे दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरदच साहू के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साहू केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंदान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीएम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दरबार जाएंगे सीएम सदाड़ी दरबार में 64-वी वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9.00 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जिला के दौरा करी हैं आप मनला बता द़न कि महा समुद मा एक डाहार जिहां नामांकन रैली मा ओमन शामिल होते तो उन्हें दूसर अपनला यह मत्तादन कि राज़्णानी रायपूर के सब्दानी दरबार मा आयुजन करे जाते हैं प्रदेश मां दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिमा महासमुन सीथ हलो के शामिल है आज महासमुन मां नामांकन देली मां मुख्यमंत्री विश्ण देव साय शामिल हुई तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ण देव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में चौसटवी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्ण देव साय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंज़ान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वर्सी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साले नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं जबाब किसी स्टेट के हेड है नामांकन रैली मा मुख्य मंत्री विश्ण देव साय शामिल होगी राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेश्टे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते है अलगलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल हुए तो उमें दूसर डहार आपनला यहू बतादन कि राज़णी रायपूर के सदानी दर्बार मा आयोजन करे जाते महोग सब जारी है जिहां आज मुखे मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सदानी दर्बार मा चलती महोग सब पहुची आज लोगल ने मलकात कर ही महा समुद मा तको आज उमन नामांकन रैली मा शामिल जिए मा महा समुद सीद खलो के सामिल है और आज महा समुद मा नामांकन रैली मा मुखे मंत्री विश्ण देव साहे शामिल हूँ ही साड़े बारे बज़े नामांकन रैली में शामिल होंगी है जो भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बज़े बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुखे मंत्री एन श्रेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो ज जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बज़े राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोह और सम में भी वो शामिल होंगे तीन बज़े बिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम विश्टु देवसाय पाउनी में चुनावी जन सभा को संबोधित करेंगे शाम को पाच बज़े राइपूर लोटेंगे कल भी पाच बज़े लोटे थे और रात साड़े नौ बज़े राइपूर के शदा आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं पहुचेंगे सीम विश्टु देवसाय पाच बज़े राइपूर के शामिल होई 12 बज़े महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे 12 बज़े नामांकन रैली में शामिल होंगे भाचपा प्रत्याशी ब्रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और 3 बज़े बिलाइपूर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्य मंत्री इन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बज़े राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साड़े नौ बज़े राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बज़े महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बज़े नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरदच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीज़ेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमार चौधरी को मैज़ान उतरा है 3 बज़े बिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सियम विशुदे उसाय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सियम साड़ाणी दर्बार में महुत्सों कारेक्रम में उनहें शामिल होना है यानि साड़े-बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाढ़ रात में साड़े-9 बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हैड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डाहर जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल हुए तो उहें दूसर डाहर आपनल यह हुँ बतादन कि राजणानी राइपूर के सब्दानी दर्बार मा आयुजन करे जाते महुद सफ जारी है जिहां आज मुक आज महा समुद मा नामांकन रैली मा आज महा समुद मा नामांकन रैली मा मुक्य मंत्री विश्णुद सफ जारी है नामांकन रैली में शामिल होंगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बज़े बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सियम तो आज मुक्य मंत्री एन श्रेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में च 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बज़े रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बज़े लोटे थे और रात साड़े नो बज़े रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सियम साड़े दर्बार में 64 वी वर्सी मोहदसों कारिक्रम में आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुख्य मंतरी विश्ण देव साहे पहूची सब्दानी दर्बार में पहूची महती जगहा हावाए बता दन की प्रदेश मां दुसर चरण के चनावबा ना वांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिर्साय शामिल होगी बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन श दुशुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो दुशुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौधरी को मैज़ान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के शदाडी दरबार जाएंगे सीम सदाडी दरबार में 64 वर्षी मोहदसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नौ बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज मुख्य मंत्री विष्ण देव साए पहुची सब्दानी दरबार में उन्हें पहुची सब्दानी दरबार में उन्हें सामिल होते हैं आज मुख्य मंत्री विष्ण देव साए पहुची सब्दानी दरबार में उन्हें पहुची सब्दानी दरबार में उन्हें चाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विष्ण देव साए और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में चौसटवी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विष्ण देव साए दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साओ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साओ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे राएपुर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साढ़े नौ बजे राएपुर के शदाडी दरबार जाएंगे सीयम साढ़ी दरबार में 64 वी वर्सी महुत सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाल रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है यानि साड़े नामांकन में उन्हें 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 साड़े नामांकन में शाम पाच बजे रायपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साधे नौ बजे रायपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंज़ान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं जवाब किसी स्टेट के हेड है नामांकन रैली में मुख्य मंत्री विश्ण देव साय शामिल होंगे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहत्साव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूपमार चौदरी को मैंजान उतरा है 3 बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीम सदाड़ी दर्बार में 64 वी वर्सी मोहोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जिला के दौरा करी हैं आप में बतादन कि महा समुद मा एक डहार आपनला यह हूँ बतादन कि राजदानी राइपूर के सब्दानी दर्बार मा आईजन करे जाते महोत्सों जारी है आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साहे पहुची सब्दानी दर्बार मा आईजन करे जाते महोत्सों जारी है मुख्य मंत्री विश्ण देव साहे शामिल हूँ है 12 बजे महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और 3 बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़दान उतार आए तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदेव साय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साले नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अपल अपल बता दन की प्रदेश मा दूसर चलाव भर नावांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्यमंत्री विश्चु दिर साय शामिल हूँ है बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन श दुशुदारी दरबार जाएंगे सीम तो दुशुदारी दरबार में 64वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौधरी को मैंदान उतार आए तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाडी दरबार जाएंगे सीम सदाडी दरबार में 64 वर्षी मोहदसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते हैं और आज बारा बजे नामांकन में शामिल होंगे भाषपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पौणी पोंचेंगे सिएंगे हैं शाम पाज बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो धत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुखे मंथ्री विश्ण देव साय पाहुची सब्दानि दर्बार बहुती महती जगा हावाए उती तिस्थल हावाए जी हाँ महुत्सव के आए जुन करे जाते हैं आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय तको सद्धाने दर्बार मा चलती महुत्सव मा पहुची आज लोगन ने मुलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई जाने वाले हैं बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे जो भाशपा प्रत्याशी ब्रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सियम तो साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सियम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सियम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रेली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरोधच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुख्य मंत्री विशुदेव साय पाउची सब्दानी दर्बार बहुती जगा हावाए उती तिस्थल हावाए जी हां महुत सत्या आयज़न करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय तको सब्दाने दर्बार मा चलती महुच्य मा पहुची यहाँ लोगन ले मलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जीले के पाउनी पहुचरेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शा शामिल होंगे मिलाईगर जीले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिश्चुदे उसाय पाउनी में चुनावी जन सभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रा आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज जबाब किसी स्टेट के हेड है प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री इन शेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतारा है 3 बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के शदाडी दर्बार जाएंगे सीम सदाडी दर्बार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जिला के दवरा करी हैं आप मला बतादन कि महा समुद मा एक डाहर जी हां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उन्हें दूसर डाहर आपनला यहू बतादन कि राजदानी रायपूर के सद्दानी दर्बार मा आईजन करी जाते आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय पहुची सद्दानी दर्बार मा नामांकन रैली मा आपनला बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिए मा महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मा नामांकन रैली मा मुख्य मंत्री विश्ण देव साय शामिल हूँई शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीएम तो शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मैधान उतर आ है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं सब्ढानी दर्बार मां आयोजन करी जाते हैं महोट सथ जारी है आज मुहके मंट्री विश्ण देश साह पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती हैं अज लोगन डिमलकात कर ही अज नामान आउटकर रेडिव शामिल हुई आज महासमुद मा नामांकन डेली मा मुख्यमंत्री विश्ण देव सायर शामिल होगी रात 9.30 बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सियम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होगे 36 गण में आज सीयम बिश्टु देव सायर दो जीलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जीलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महासमुद जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन डेली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैंज़ान उतारा है 3 बजे बिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलगलग जिला के उमन दौरा करत हुएं आज महा समुद में पहुची नामांकन रैली मा उमन शामिल हो है एक संगे राइपूर के सदानी दर्बार मा घलो के उमन पहुची वपरात्मा करी सदानी दर्बार मा महोटसों के आयोजन करे जाते हैं उमन शामिल हो है थल हावाय जी हाँ महुत्सव के आए जुन करे जाते हैं अब देश भर ले रंधालू है जुरियात है आज मुखे मंत्री विश्ण देश साय तको सद्धाने दर्बार मा चलती महुत्सव मा पहुची आज लोगन ने मुलकात कर ही महासमुद मा तको आज उमन नामांकन रेली मुखे मंत्री विश्ण देश साय शामिल हो ही में शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी महुत्सव में भी वो शामिल होंगे तामर दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मैधान उतरा है तीन बजे मिलाई इगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम विशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे जाम को पांच बज़े रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बज़े लोटे थे और राध साङले नौ बज़े रायपूर के शदारी दरबार जाएंगे सीम सदारी दरबार में 64-वी वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.30 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9.30 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जिला के दौरा करी हैं आप में बतादन कि महा समुद मा एक डाहर जी हां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उसे दूसर डाहर आप में यह हूँ बतादन कि राज़्दानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करे जाते आज मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय पहुची सब्दानी दर्बार मा उन्हें शामिल होते आप में बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चनावबर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मा महासमुन सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुन मा नामांकन प्रक्रिया जारी है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन शेडियूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देवसाय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतारा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीम शामिल होना है यानी साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज यबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अलग अलग जिला के उमन दौरा करत हुए आज महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उमन शामिल हुए तो उहें दूसर डहार आपनला यहू बतादन कि राजणानी राइपूर के सब्दानी दर्बार मा आयुजन करे जाते महुखसव जारी है जिहां आज मुक्य मंत्री विश्चुदेव साय पहुची सब्दानी दर्बार बहुती महती जगा हावाय उती तिस्थल हावाय जिहां महुच्चा के आयुजन करे जाते मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय तको सब्दानी दर्बार मा चलती महुच्चा मा पहुची आज लोगन ने मलकात क प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिए मा महासमुन सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुन मा नामांकन रैली मा मुख्यमंत्री विश्ण दिर्साय शामिल हुई बारा बजे महासमुन जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्यमंत्री एन शे दुशुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो दुशुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम बिश्टुदेव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैज़ान उतरा है 3 बजे मिलाई गर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बजे रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बजे लोटे थे और रात 9 बजे रायपूर के सदाडी दरबार जाएंगे सीम सदाडी दरबार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जिला के दवरा करी हैं आप मला बतादन कि महा समुद मा एक डाहर जी हां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उए दूसर डाहर आपनला यहू बतादन कि राज़दानी राइपूर के सदानी दरबार मा आयोजन करी जाते है महा समुद मा नामांकन रैली मा आपनला बतादन कि प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिए मा महा समुद सीट हलो के शामिल है और आज महा समुद मा नामांकन रैली मा मुख्यमंतरी विश्चु दिरसाय शामिल होई शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीएम तो शुदारी दर्बार में चौध सटवी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंज़ान उतारा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अज राज़्णी रायपूर के संदानी दर्भार मां आयूजर्यान करे जाते महोत सप जारी है आज मुख्य मंत्री विश्ण देख साय पहुंची संदानी दर्भार में चलती महोत समा पहुंची आज महासमुद में नामांकन रैली में शामिल हुई आज मुक्य मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोड जाएंगे सियम विश्णुदेव साय और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के श्रदारी दर्ब दर्बार जाएंगे सियम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सियम विश्णुदेव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतरा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं में आईजन करें जाते हैं आज बिश्चुदेष साय पहुची सब्दानी दरबार में चलती हैं लोग ने मलगात कर हैं महा समुन में तको आज उमन नामांकन राइडी मां शामिल हुई मुख्यमंत्री विश्ण दिवसाय शामिल होंगे मुख्यमंत्री विश्ण दिवसाय शामिल होंगे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मेंज़ान उतार आ है तीन बजे मिलाई इगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं रायपूर के सदानी दर्बार मां आयुजन करे जाते महोग सब जारी है आज मुखे मंतरी विश्ण देव साय पहुची सदानी दर्बार बहुती महती जगह हावाए है उती तिस्थल हावाए जी हां महोग सब करे जाते हैं आज मुखे मंत्री विश्ण देर साय तको सद्धाने दर्बार मा चलती महूत से मह पहुंची आज लोगन ने मलकात कर ही महासमुद मा तको आज नामांकन रेली मा शामिल हुई प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाई गर्जीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुखे मंत्री एन शेडूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रेली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौधरी को मैंदान उतरा है तीन बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी ये पांद बिजे लोटे थे और राथ साडे नाव बजे रायपूर के शदाड़ी धर्बार जाएंगे सीम साड़ी धर्बार में 64 वी वर्सी मोहतसों कारेकरम में उन्हें शामिल होना है यानी 16.25 बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में שड़ी नो बजे भी कारक्रम लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते है नो बजे भी कारेतां अनौ बजेश मघन हनला अब अर intentar होते हैं नो बकिसी मघन है पर थाइन वाले हैं बारा बजे महासमुद्ध जिले के लिए वो रवाना होंगे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे विलाईगर जिले के पाउनी पोचरिंगे सियम् के मंतरी एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे और रात साढ़े नौ बजे राइपूर के श्रदारी दर्बार जाएंगे श्रदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज CM बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरोधत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतरा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अपार पार मां आईँजन करे जाते हैं पांच बजुद साय पांच बलबहां चलती महुथ से मा पहूँची अइँ यहां लोगाल ने मलकात कर ही महासमुद मा तक म होँ आज ना मांगकन रेडि माशामिल हुई आप में लबतादन की प्रदेश मां दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिए मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रेली मां मुख्यमंत्री विश्ण दिर साय शामिल हूँ है शाम प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्यमंत्री एन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीएम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीएम तो शुदारी दरबार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीएम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साउ के किलाब चुना लड़ रही है इस बार बीबीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंदान उतारा है तीन बजे मिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के शदाडी दर्बार आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते हैं मुखे मंत्री विश्णुदेर साय पाउची सब्दानी दर्बार बहूती में ती कशामिल हुई आप मले बतादन की प्रदेश मा दुसर चरण के चनावबर नामांकन प्रकृया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्य मंतरी विश्चु दिर साय शामिल होंगी जाने वाले हैं बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्य मंत्री इन शेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्णु देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में चौसटवी वर्षी मोहदसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्णु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौदरी को मैधान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पान्य बजे रायपूर लोतेंगे कल भी पान्य बजे लोते थे और राट साठे नौ बजे रायपूर के सादाडी दर्बार जाएंगे सीयम आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं पुछदानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मां ऐजन करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्ण देव साय तको सद्दाने दर्बार मा चलती महुच्य मा पहुची आज लोगन ले मलकात कर ही महासमुद में तको आज उमन नामांकन रेली मा शामिल हुई बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रवाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रेली में शामिल होंगे बाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रेली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुख्य मंत्री एन श शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूपमार चौधरी को मेंधान उतार आए तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम बिशुदेव साय पौनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाँच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पाँच बजे लोटे थे और उसके बाद रात में साले नो बजे भी कारेकरम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं अज मुख्य मंत्री विशुदेव साय पहुची सब्दानी दर्बार में चलती महुच्स बहुची यहाँ लोगन ने मलकात करी महा समुद्मा तक ओ आज नामांकन रेडी मां शामिल हुई जे मां महासमुन सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुन मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्चु दिर साय शामिल होगी बारा बजे महासमुन जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे भाजपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीएम तो आज मुख्यमंत्री एन दुश्रदारी दर्बार जाएंगे सीएम तो दुश्रदारी दर्बार में 64वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होंगे इस बार बीजेपी ने साउ कंडिडेट ना देकर रूप मार चौधरी को मैज़ान उतारा है तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीएम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पाउच बजे राइपूर लोटेंगे कल भी पाउच बजे लोटे थे और राट साढ़े नौ बजे राइपूर के सदाड़ी दरबार जाएंगे सी-म सदाड़ी दरबार में 64 वरसी मोहदसों कारिकरम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं यानि साड़े नामांकन में उन्हें सामिल होते तो उन्हें दूसर जहार आपनल यहू बतादन कि राज़्दानी रायपूर के सब्दानी दर्बार मां आयोजन करे जाते हैं आज मुख्य मंत्री विश्चुदेव साई पहुची सब्दानी दर्बार मां चलती महूच्य मा पहुची यहां लोगन ले मलकात करहीं महासमुद मा तको आज नामांकन रेली मा शामिल होई हैं आज मुख्य मंत्री विश्चुदेव साय शामिल होई हैं नामांकन रेली में शामिल होज़बार मुझकास्य रूप कुमारी चौधरे की नामांकन रेली हैं और तीन बजे बिलागर जिले के पंवनी पहुचंगे सि यह हैं आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाज बजे राइपूर लोड जाएंगे CM विश्टु देवसाय और रात साधे नौ बजे राइपूर के श्रदारी दर्बार जाएंगे CM तो शुदारी दर्बार में 64-वी वर्षी मोहदसाव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज CM विश्टु देवसाय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए उरवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो धत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंज़ान उतारा है तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वरसी महोतसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं करदेश भर ले धर भाले ज्राद ज्रीया धर आज यहां लोगन ले मलकात करी महासमुद में तको आज नामांकन रेडि मा शामिल हुई आप मलेबता दन की प्रदेश मा दुसरत चरन के चनाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जिदमा महासमून सीट खलो के शामिल है और आज महासमून मा नामांकन रैली मा मुखे मंत्री विश्ण दिरसाय साहे शामिल हो ही थेने वाले हैं 12 बजे महासमून जिले की लिए वो रवाना होंगे साड़े बारे बज़े नामांकन रैली में शामिल होंगे बाशपा प्रत्याशी ब्रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बज़े बिलाई गरजीले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज मुक्य मंत्री इन शेड्यूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बज़े राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्टु देव साय और रात साड़े नौ बज़े राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसव में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बज़े महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.30 बज़े नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से केंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बीजेपी ने साउ केंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैधान उतरा है 3 बज़े बिलाई गर जिले के पाउनी पहुचेंगे सीम बिशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को 5 बज़े रायपूर लोटेंगे कल भी 5 बज़े लोटे थे और रात 9 बज़े रायपूर के शदाड़ी दर्बार जाएंगे सीम सदाड़ी दर्बार में 64 वी वर्सी महोत्सों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि 12.15 बज़े नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में 9 बज़े भी कारिक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं आज दू जिला के दवरा करी हैं आप में बतादन कि महा समुद मा एक डहार जिहां नामांकन रैली मा उन्हें शामिल होते तो उन्हें दूसर डहार आपनला यह हूँ बतादन कि राजदानी राइपूर के सब्दानी दर्बार मा आयोजन करी जाते महोत सब जारी है जिहां आज मुखे मंत्री विश्ण देव साय पहुची सब्दानी दर्बार मा चलती महोत समा पहुची आज लोगन ले मलकात करहीं महा समुद मा तको आज उन्हें नामांकन रैली मा शामिल हो हीं आज महा समुद मा नामांकन रैली मा मुखे मंत्री विश्ण देव साय शामिल हो हीं तो आज मुखे मंत्री विश्ण देव साय पहुचेंगे सेम तो आज मुखे मंत्री एन श्रेडिूल आपको बता रहे हैं जहां वो जाने वाले हैं पाउनी में चुनावी जिन सभा को वो संबोधित करेंगे शाम पाच बजे राइपूर लोट जाएंगे सीम विश्ण देव साय और रात साड़े नौ बजे राइपूर के शुदारी दरबार जाएंगे सीम तो शुदारी दरबार में 64-वी वर्षी मोहतसा में भी वो शामिल होंगे 36 गण में आज सीम विश्ण देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौधरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दच साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बीजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौधरी को मैजदान उतार आए तीन बजे मिलाई गड़ जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नो बजे रायपूर के सदाडी दर्बार जाएंगे सीयम सदाडी दर्बार में 64 वर्सी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा है आज जबाब किसी स्टेट के हेड होते हैं जबाब किसी स्टेट के बिश बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेक्रम लगा किसी स्टेट के बिशेद सब्सक्राइब करें नामांकन रैली मा मुख्यमंत्री विश्ण देव साय शामिल होगी राइपूर के शुदारी दर्बार जाएंगे सीम तो शुदारी दर्बार में 64 वी वर्षी मोहदसा में भी वो शामिल होगे 36 गण में आज सीम बिश्टु देव साय दो जिलों के दोरे पर रहेंगे कल भी दो जिलों के दोरे पर थे और आज भी 12 बजे महा समुन जिले के लिए और रवाना होंगे चुकि 12.15 बजे नामांकन रैली में शामिल होना है रूप कुमारी चौदरी यहां से कैंडिडेट है तामरो दत साउ के खिलाब चुना लड़ रही है इस बार बी बिजेपी ने साउ कैंडिडेट ना देकर रूप कुमारी चौदरी को मेंजान उतरा है तीन बजे मिलाई गण जिले के पाउनी पहुचेंगे सीयम बेशुदे उसाय पाउनी में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे शाम को पांच बजे रायपूर लोटेंगे कल भी पांच बजे लोटे थे और रात साड़े नौ बजे रायपूर के सदाडी दरबार जाएंगे सीयम सदाडी दरबार में 64 वरसी महोटसों कारिक्रम में उन्हें शामिल होना है यानि साड़े बारा बजे नामांकन में उन्हें सामिल रहना है और उसके बाद रात में साड़े नो बजे भी कारेकर्म लगा है आज जवाब किसी स्टेट के हेड होते है प्रदेश मा दूसर चरण के चलाव बर नामांकन प्रक्रिया जारी है जे मां महासमुद सीथ हलो के शामिल है और आज महासमुद मां नामांकन रैली मां मुख्यमंत्री विश्चु दिर्साय शामिल हुई जाने वाले हैं बारा बजे महासमुद जिले के लिए वो रावाना होंगे साड़े बारा बजे नामांकन रैली में शामिल होंगे बाशपा प्रत्याशी रूप कुमारी चौधरी की नामांकन रैली है और तीन बजे बिलाईगर जिले के पाउनी पोचेंगे सीम तो आज प्रत्ले काने शुर्ण धसाथ जामांकन रावा जाने शावारी क काने जिले के जिले कोचेंगे साहब जागे बारा बजे क्वारा जएमारी के जाएमारी एलागे साहब